Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम दिसंबर फोर्थ वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily Current Affairs नहीं देख पाते हैं वो दिसंबर फोर्थ वीक के सभी Current Affairs इस वीडियो के थ्रू कवर कर सकते हैं। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आपको बता दें, गूगल प्ले स्टोर से आप Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि यदि आप हमारा पेड PDF मटेरियल परचेस करते हैं तो ये जो राइट साइड में कंटेंट दिया है ये सब यहाँ आपको PDF फॉर्मेट में प्रोवाइड कराते हैं और ये सभी मटेरियल हम आपको अपनी ऐप पर ही प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, तो आप हमारी ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। साथ ही फ्री Current Affairs Questions भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। कोई भी आपका डाउट होगा, कुछ भी आप पूछना चाहेंगे तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। भारत ने एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी पुरुष हॉकी टूर्नामेंट में कांस्य पदक जीतने के लिए किस टीम को हराया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option B. So India defeated Pakistan team to win the bronze medal at the Asian Champions Trophy men's hockey tournament. देखिए, सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए ये टूर्नामेंट हुआ कहाँ है। टूर्नामेंट का नाम है Asian Champions Trophy men's hockey tournament. ये हुआ है मौलाना बसानी हॉकी स्टेडियम, ढाका, बांग्लादेश में। तो यहाँ पर जो भारत है, जो कि ओलंपिक ब्रॉन्ज मेडलिस्ट है, इसने पाकिस्तान को चार तीन से हराकर ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है। आपको जानना चाहिए इस टूर्नामेंट का चैंपियन कौन बना? ये साउथ कोरिया बना है। रनर अप यानी कि दूसरे पोजीशन पर जापान रहा और तीसरी पोजीशन पर रहा है अपना भारत। साथ ही आपको जानना चाहिए कितनी टीम्स ने पार्टिसिपेट किया। देखिए, शुरुआत में छः टीम्स ने पार्टिसिपेट किया करने वाली थी, लेकिन मलेशिया जो है कोविड नाइन्टीन रिस्ट्रिक्शंस के कारण यहाँ से विड्रॉ कर गई मलेशिया। तो इसलिए वन टू थ्री फोर फाइव केवल इन पांच कंट्रीज ने ही इसमें पार्टिसिपेट किया है, India, South Korea, Pakistan, Japan and Bangladesh. तो ये भी आप याद रखेंगे, पांच कंट्रीज ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है। मलेशिया ने कोई भी मैच नहीं खेला। उस भारतीय शटलर का नाम बताइए जिसे पांच अन्य लोगों के साथ बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option A. So Indian shuttler या फिर badminton player PV Sindhu has been appointed as a member of the Badminton World Federation's Athletes Commission alongside five others. देखिए, कोई भी अवार्ड मिलता है या फिर कोई भी इस तरह की नियुक्ति होती है तो आपको ये भी जानना चाहिए इनके अलावा और कितने लोगों को चुना गया है। तो अलॉन्ग साइड फाइव अदर्स, तो पांच और लोगों को जो है इसमें चुना गया है, यानी टोटल सिक्स लोग हैं ये। तो देखिए, इंडिया की टू टाइम ओलंपिक मेडलिस्ट हैं शटलर पीवी सिंधु, तो इनको badminton world federation athletes commission के मेंबर के रूप में जो है चुना गया है। इनके अलावा पांच और लोगों को चुना गया है। ये कौन है ये हमें जानना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। दो हज़ार पच्चीस तक इनका कार्यकाल रहने वाला है। अच्छा, हाल ही में एक एग्जाम हुआ था, मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया था, उसमें पूछा था पीवी सिंधु का पूरा नाम क्या है।
देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, पीवी सिंधु नाम हमारे सामने कितनी बार आता रहता है, पर फिर भी बहुत कम होंगे जिन्होंने जानने की कोशिश की हो कि पीवी सिंधु का पूरा नाम क्या है। तो यह पुसारला वेंकटा सिंधु, तो ये आप याद रखेंगे, पूछ लेते हैं इस तरह से। ट्रू कॉलर की ग्लोबल स्पैम रिपोर्ट में भारत की रैंक क्या है? सही आंसर है यहाँ पर option A. So India's rank on the Truecaller's globe global spam report is fourth. देखिए ट्रू कॉलर ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसका नाम है ग्लोबल स्पैम रिपोर्ट, यानी कि सबसे ज़्यादा स्पैम कॉल्स कहाँ पर आती हैं। तो इस मामले में भारत फोर्थ पोजीशन पर है। और इसमें एक कहा है कि सेल्स और टेली मार्केटिंग कॉल्स में काफ़ी इजाफा देखा गया है, क्योंकि भारत इससे पहले नाइन्थ पोजीशन पर था, अब जो है फोर्थ पोजीशन पर जंप कर गया है। सबसे ज़्यादा कॉल्स आती हैं सेल्स से रिलेटेड, फिर फाइनेंशियल सर्विसेज से रिलेटेड, फिर न्यूसेंस एंड फिर स्कैम। बाकी आपको जानना चाहिए पहले नंबर पर कौन है, किस कंट्री में सबसे ज़्यादा परेशान है लोग इस तरह कॉलों से, वो है ब्राज़ील। सेकंड पोजीशन पर है पेरू। यदि हम इस तरह से चार्ट देखें तो ब्राज़ील, पेरू और तीसरे नंबर पर है यूक्रेन। चलिए आगे बढ़ते हैं। डीआरडीओ द्वारा किस स्वदेशी रूप से विकसित सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? सही आंसर होगा option A. So indigenously developed surface to surface missile Pralay was successfully flight tested by the DRDO. देखिए डीआरडीओ मतलब defence research and development organisation, तो इसने एक इंडिजिनसली डेवलप यानी भारत में पूरी तरह से डेवलप हुई है सरफेस टू सरफेस मिसाइल है प्रलय। कहाँ से लॉन्च किया है? Doctor APJ Abdul Kalam island. कहाँ पर है ये? उड़ीसा में है। ये आप याद रखें, क्वेश्चन इस तरह से बन जाता है कि किस टाइप की मिसाइल है, सरफेस टू एयर, ठीक है, या एयर टू एयर या फिर सरफेस टू सरफेस। तो याद रखेंगे सरफेस टू सरफेस मिसाइल है ये। और इसकी रेंज है 150 टू 500 किलोमीटर्स और इसको मोबाइल लॉन्चर से भी लॉन्च किया जा सकता है। बाकी आपको जानना चाहिए डॉक्टर जी सतीश रेड्डी कौन है? ये secretary of department of defence research and development, साथ ही डीआरडीओ के चेयरमैन हैं। बाकी आपको जानना चाहिए डीआरडीओ की स्थापना साल उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। कई बार पूछा जाता है डीआरडीओ की जो, जो स्थापना वर्ष है ये क्या है, 958। भारतीय उद्योग परिसंघ यानी सीआईआई द्वारा 2021 में सबसे नवीन भारतीय अनुसंधान संस्थानों में से किस आईआईटी को तालिका में शीर्ष पर रखा गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So IIT Roorkee was placed top of the table among the most innovative Indian research institutions in 2021 by Confederation of Indian Industry CII. देखिए जो ये कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री बॉडी का ये एक अपेक्स इंस्टीट्यूट है, तो इसने एक बताया है कि जो most innovative Indian research institute है 2021 में, ये आपका आईआईटी रुड़की है उत्तराखंड में।
तो इन्होंने बताया सेकंड पोजीशन पर आईआईटी मद्रास है और थर्ड पोजीशन पर है आपका Indian National Centre for Ocean Information Services Hyderabad. ये इंस्टीट्यूट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत कम आपको सुनने के लिए मिला होगा इसका नाम, लेकिन ये हैदराबाद में है। ये कई बार एग्जाम में पूछ ले जाते हैं इस तरह के इंस्टीट्यूट कि Indian National Centre for Ocean Information Services कहाँ पर है। आंसर होगा हैदराबाद। भारत हर साल किस दिन किसान दिवस मनाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So every year India observes farmers day और किसान डे ऑन दिसंबर 23। देखिए किसान दिवस या फिर नेशनल फार्मर्स डे ये हर साल 23 दिसंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन जो भारत के फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर है चौधरी चरण सिंह, इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है। तो चौधरी चरण सिंह जुलाई 1979 से जनवरी 1980 तक भारत के प्राइम मिनिस्टर रहे। देखिए जिनका शॉर्ट कार्यकाल होता है ना उनका पूछ लेते हैं, पूछ लेते हैं कि 1979 से 1980 तक कौन प्राइम मिनिस्टर रहे। ये मैं आपको एक उस तरह के एग्जाम में बता रहा हूँ, जैसे बैंक का एग्जाम हो गया या फिर पीसीएस टाइप एग्जाम हो गए या फिर स्टेट रिलेटेड एग्जाम हो गए, जैसे हरियाणा का एग्जाम हो गया, ठीक है। तो इस तरह से पूछ लेते हैं। उत्तर प्रदेश का एग्जाम हो गया, यहाँ पर पूछ लेते हैं कि 1979 से 1980 तक कौन प्राइम मिनिस्टर रहे। तो आंसर होगा ये चौधरी चरण सिंह, ठीक है। तो क्योंकि इन्होंने किसानों के वेलफेयर के लिए काफ़ी काम किए हैं, इसलिए 23 दिसंबर को नेशनल फार्मर्स डे मनाया जाता है। आपको बता दें साल 2001 में जो है ये दिन मनाने का प्रस्ताव रखा गया था, तभी से ये मनाया जा रहा है। आपको बता दें जो चौधरी चरण सिंह हैं, इन्होंने किसान ट्रस्ट इसकी स्थापना की थी 23 दिसंबर 1978 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्तनपान के अनुकूल अस्पतालों की पहचान करने के लिए भारत भर के निजी अस्पतालों में शुरू की जाने वाली पहल का नाम बताइए। देखिए काफ़ी कंफ्यूजिंग ऑप्शन है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देख लेते हैं option, baby friendly hospital initiative, breast feeding hospitals initiative, breast feeding hospitals network India या फिर breast feeding friendly hospitals initiative. तो यहाँ पर सही आंसर जो होगा वो आप, आपका ऑप्शन ए होगा, ठीक है। तो baby friendly hospital initiative is set to be launched in private hospitals across India to identify breastfeeding friendly hospitals. जानते हैं इसके बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए एक नया इनिशिएटिव शुरू किया जा रहा है जिससे जो माताएं हैं वो एक ऐसा हॉस्पिटल चुन पाएंगी जहाँ पर सबसे ज़्यादा फ्रेंडली हो, ब्रेस्ट फीडिंग कराना, स्तनपान कराना काफ़ी फ्रेंडली हो, आसानी से कराया जा सके, उनको भी अच्छा महसूस हो वहाँ पर, ठीक है। तो देखिए breast feeding promotion network of India, इसने association of health care providers of India के साथ मिलकर एक प्रोग्राम लॉन्च किया है। इस प्रोग्राम का नाम है बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव। तो इसमें हॉस्पिटल्स को टैग दे दिया जाएगा कि ये जो है ब्रेस्ट फीडिंग फ्रेंडली हॉस्पिटल है।
आपको बता दें ये जो बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव है BFHI, इसको साल उन्नीस सौ इक्यानवे नाइनटीन नाइन्टी वन में डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ द्वारा शुरू किया गया था। भारत ने हालांकि इस इनिशिएटिव को शुरू में 1993 में अडॉप्ट किया था, लेकिन उसके बाद अपने हाथ खींच लिए थे 1998 में। अब फिर से भारत जो है इसमें, भारत में फिर से ये लॉन्च होने जा रहा है। चिली का अब तक का सबसे युवा राष्ट्रपति चुनाव, अ, राष्ट्रपति कौन बन गया है? प्रेसिडेंट इलेक्ट, इसकी हिंदी सही से कर नहीं पाया, ठीक है। रा-, प्रेसिडेंट इलेक्ट मतलब होता है जो प्रेसिडेंट चुन लिया गया है लेकिन अभी शपथ नहीं हुई है, उसने अभी ऑफिस नहीं संभाला है, उसको बोलते हैं प्रेसिडेंट इलेक्ट, ठीक है। तो सबसे युवा राष्ट्रपति यहाँ के बनने जा रहे हैं गैब्रियल बोरिक, यानी कि सही आंसर होगा option A. So Gabriel Boric has become Chile's youngest ever president elect. तो देखिए लेफ्टिस्ट हैं ये और ये चिले का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीत चुके हैं। ये सेबेस्टियन पिनेरा को सक्सीड करेंगे। चिले भी बोलते हैं इसको, चिले, और हम बोलते हैं चिली। इनकी पा-, पार्टी क्या है? सोशल कन्वर्जेंस। और आपको बता दें चिली की अगर बात करें तो कैपिटल सैंटियागो है और करेंसी है चिलियन पेसो। मीडिया में भारत की मोस्ट विजिबल कॉर्पोरेट के रूप में कौन सी कंपनी 2021 की विजी की न्यूज़ स्कोर रैंकिंग में शीर्ष पर रही है? सही आंसर है option D. So Reliance Industries has topped 2021 Viziki news score ranking as India's most visible corporate in the media. जानेंगे इसके बारे में। देखिए जो विजी की न्यूज़ स्कोर रिपोर्ट एक लॉन्च की गई है विजी की द्वारा, तो इसमें ये बताया है सबसे ज़्यादा जो मीडिया में सबसे ज़्यादा मोस्ट विजिबल कौन सी कंपनी आती है। तो भारत की अगर बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा विजिबल रहती है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड, जो कि इंडिया की लार्जेस्ट कॉर्पोरेट है by revenues, profits and market value. दूसरे नंबर पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, तीसरे पर है भारती एयरटेल, फिर इन्फोसिस, फिर टाटा मोटर्स। अगर हम ग्लोबली बात करें तो पहले नंबर पर है फेसबुक, जो कि सबसे ज़्यादा विजिबल कॉर्पोरेट है, ठीक है, मीडिया में फेसबुक पहले नंबर पर है। दूसरे पर अल्फाबेट इंक है जो कि गूगल की पेरेंट कंपनी है, तीसरे पर अमेजोन है, फिर एप्पल है, फिर सैमसंग है, सैम-, सैमसंग है, फिर नेटफ्लिक्स और फिर माइक्रोसॉफ्ट। अगर हम ग्लोबली रिलायंस की बात करें तो ये एट्थ पोजीशन पर है। और आपको बता दें यदि हम स्टेट ऑन्ड फर्म की बात करें यानी कि किसी पीएसयू की बात करें तो यह है एनटीपीसी जो इस लिस्ट में है, यह है तेरहवें नंबर पर, थर्टीन्थ पोजीशन पर। कर्नाटक ग्रामीण बैंक ने केयर हेल्थ इंश्योरेंस लिमिटेड के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। आपको बताना है जो ये कर्नाटक ग्रामीण बैंक है ये किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक द्वारा प्रायोजित है यानी कि स्पॉन्सर्ड है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So Karnataka Gramin Bank has signed MOU with Care Health Insurance Limited. Karnataka Gramin Bank KGB is sponsored by Canara Bank.
देखिए बेलरी में है, इसका हेडक्वार्टर्स है कर्नाटक ग्रामीण बैंक का, जो कि केनरा बैंक से स्पॉन्सर्ड है। इसने केयर हेल्थ इंश्योरेंस लिमिटेड के साथ एक एमओयू साइन किया है। तो केयर हेल्थ इंश्योरेंस लिमिटेड जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हैं, जो इंश्योरेंस स्कीम्स हैं, उसको कर्नाटक ग्रामीण बैंक अपने कस्टमर्स को ऑफर करेगा अपनी ब्रांचेस में। मास्टर कार्ड और किस पेमेंट गेटवे ने कार्ड आधारित भुगतानों के टोकेनाइजेशन के लिए भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So Mastercard and Google announce the rollout of tokenization for Google Pay users transacting through Mastercard credit and debit cards. मैंने आपको बताया था टोकेनाइजेशन का मतलब क्या होता है, तो उसी के लिए मास्टर कार्ड और गूगल पे ने यहाँ पर एक एमओयू साइन किया है। आप यहाँ से पढ़ भी सकते हैं। With this collaboration Google Pay Android users can scan and pay across all Bharat QR enabled merchants, tap and pay and make in app transactions through their Mastercard debit and credit card. Digital motor बीमा उत्पादों के लिए किस सामान्य बीमा कंपनी ने फोन पे के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option A. So Edelweiss General Insurance Company has partnered with PhonePe for digital motor insurance products. देखिए जो एडलविस जनरल इंश्योरेंस है इसने फोन पे के साथ पार्टनरशिप की है, जिसके किसके लिए? डिजिटल मोटर इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स के लिए। तो फ़ोन पे कस्टमर अब यदि एडलविस जनरल इंश्योरेंस की कोई इंश्योरेंस पॉलिसी चाहते हैं तो अपने फ़ोन पे ऐप से उसको ले सकते हैं। फाइनेंशियल सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम्स ने देश भर के अर्धशहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में 1000 स्मार्ट कैश फ्रेंचाइजी खोलने के लिए किस बैंक के साथ हाथ मिला है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको कहूँगा बैंकिंग एस्पिरेंट के लिए। सही आंसर होगा option A. So financial software and systems has joined hands with CSB bank to open 1000 smart cash franchises in semi-urban and rural areas across the country. देखिए एक आपकी ये integrated payment products and payment processor company है financial software and system FSS जिसको आप बोलते हैं, इसने सीएसबी बैंक के साथ जो है भागीदारी की है। किस लिए? भारत भर में hyper local banking services provide कराने के लिए। तो इसमें क्या होगा, सीएसबी बैंक और एफएसएस ये दोनों मिलकर 1000 smart cash franchises semi urban और रूरल एरियाज में खोलेंगे, ताकि जो वहाँ के लोग हैं उनको फाइनेंशियल सर्विसेज अच्छे से प्रोवाइड कराए जा सके। आपको जानना चाहिए जो ये सीएसबी बैंक है इसको पहले कैथोलिक सीरियन बैंक लिमिटेड के नाम से जाना जाता था, अब इसको केवल सीएसबी बैंक के नाम से जानते हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर्स है ये त्रिशूर केरल में है। इसके MD and CEO C V R Rajendran है।
तो देखिए यहाँ पर अगर हम स्मार्ट कैश से मतलब समझें तो जो स्मार्ट कैश फ्रेंचाइजीज होंगी इनमें क्या क्या मिलेगा? It will be equipped with a kiosk और अ माइक्रो एटीएम डिवाइस। ठीक है, यहाँ पर एक माइक्रो एटीएम डिवाइस भी आपको मिलेगा जिसके थ्रू आप कई सारी बैंकिंग और इन्वेस्टमेंट और क्रेडिट और इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स की जो है सर्विसेज का फ़ायदा ले सकते हैं। एक तरह का कियोस्क आपको मिलेगा, ठीक है, उससे आप ये सभी सर्विसेज यहाँ पर पा सकेंगे। आर एल जलप्पा का हाल ही में निधन हो गया, वे किस पेशे से जुड़े हुए थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So politician R L Jalappa passed away recently. जाने इनके बारे में, देखिए वेटरन कांग्रेस लीडर रहे, कांग्रेस के थे और यूनियन मिनिस्टर भी रहे आर एल जलप्पा। इनका 96 एज में निधन हो गया है। आपको बता दें ये सबसे पहले कर्नाटका की चिकबल्लापुर कॉन्स्टिट्यूंसी से लोकसभा के लिए चुने गए थे जनता दल टिकट पर 1996 में। उसके बाद ये जो फ्रॉम फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रहे हमारे एच डी देवगौड़ा और आई के गुजराल, इनकी सरकारों में यूनियन मिनिस्टर फॉर टेक्सटाइल्स भी रहे हैं। निम्नलिखित में से किसे एयरबस द्वारा इंजीनियरिंग, निर्माण इंजीनियरिंग और सेवा रणनीतिक आपूर्तिकर्ता के रूप में चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So Tata Technologies has been selected by Airbus as an engineering, manufacturing engineering and services strategic supplier. ठीक है, तो देखिए ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। टाटा टेक्नोलॉजीज लिमिटेड को एयरबस द्वारा सिलेक्ट किया गया है, किस लिए? Engineering, manufacturing engineering and services strategic supplier के रूप में। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के अनुसार विजय माल्या, नीरव मोदी और मेहुल चौकसी जैसे भगोड़ों की संपत्ति बेचकर बैंकों ने कितने करोड़ रुपए की वसूली की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So finance minister Nirmala Sitharaman said that banks have recovered rupees thirteen thousand हाँ thirteen thousand one hundred nine point one seven crore from the asset sale of fugitives like Vijay Mallya, Nirav Modi and Mehul Choksi. तो तेरह हज़ार एक सौ नौ दशमलव एक सात करोड़ रुपए यहाँ पर बैंक्स ने रिकवर किए हैं। भारत और यूरोपीय निवेश बैंक ने किस मेट्रो रेल परियोजना के लिए 250 मिलियन यूरो के पहल पहले किस्त ऋण के लिए एक वित्त अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा ऑप्शन ए। India and European Investment Bank signed a finance contract for the first tranche loan of euro 250 million for Agra Metro Rail project.
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर European Investment Bank Agra metro rail project के लिए 450 मिलियन यूरो का लोन देने वाला है। तो इसमें जो पहली किस्त आई है ये 250 मिलियन यूरो की इसने दे दी है। तो याद रखेंगे आगरा मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए ये दी गई है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक है इसके प्रेसिडेंट वर्नर होयर हैं, हेडक्वार्टर्स लग्जमबर्ग में है। और इसी तरह का एक लोन आप और याद रखिएगा, सूरत मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए हाल ही में इंडिया ने के एफ डब्ल्यू, एक जर्मन डेवलपमेंट बैंक है, इसके साथ किया है। ये कितना है? 442.26 मिलियन यूरो का लोन है। तो दोनों ही मिलते जुलते क्वेश्चन है, याद रखेंगे दोनों को ही। आगे बढ़ते हैं। भारत ने सबसे अधिक यूनिकॉर्न वाले देशों की सूची में तीसरा स्थान हासिल करने के लिए किस देश को विस्थापित किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी होगा। India has displaced United Kingdom to bag the third top spot in list of countries with most number of unicorns. देखिए, हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट ने एक लिस्ट जारी की है जिसमें कंट्रीज को इस तरह से रैंकिंग किया गया है कि जिसमें सबसे ज़्यादा यूनिकॉर्न्स हैं। तो यहाँ पर भारत में टोटल 54 यूनिकॉर्न्स हैं और भारत ने जो है यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़ दिया और थर्ड पोजीशन पर आ गया है। पिछले साल भारत फोर्थ पोजीशन पर था। आपको मैंने कई बार बताया यूनिकॉर्न कंपनीज कौन सी होती हैं। वे कंपनीज जिनकी वैल्यूएशन 1 बिलियन यूएस डॉलर को पार कर जाती हैं उनको बोलते हैं यूनिकॉर्न। साथ ही आपको जानना चाहिए इस साल भारत ने 33 यूनिकॉर्न्स कंपनीज को जो है ऐड किया है। ये रैंकिंग है। यूएस फर्स्ट पोजीशन पर है, टोटल नंबर ऑफ यूनिकॉर्न्स है 487 और न्यूली एडेड है 254। दूसरे पर चाइना है 301 है, तीसरे पर है अपना भारत 54 और 33 इसने ऐड की है। चौथे पर यूनाइटेड किंगडम, पांचवें पर जर्मनी। इसी से संबंधित और जानकारी लेंगे तो बायजूस ये मोस्ट वैल्यूएबल यूनिकॉर्न है भारत की, इसकी वैल्यूएशन है 21 बिलियन यूएस डॉलर। इसके बाद इनमोबी है और तीसरे नंबर पर है ओयो रूम्स। साथ ही आपको जानना चाहिए किस सिटी में हाईएस्ट नंबर ऑफ यूनिकॉर्न्स हैं, ये है बेंगलुरु। यूएस का मैंने आपको बता दिया 487 यूनिकॉर्न्स हैं, टॉप पोजीशन पर है, उसके बाद चाइना है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो मोस्ट सक्सेसफुल यूनिकॉर्न इन्वेस्टर है पूरे वर्ल्ड में, ये है सिकोया। अदिति अशोक, जिन्होंने हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड के साथ 2 साल के समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए, किस खेल से संबंधित हैं? सही आंसर ऑप्शन ए होगा। Aditi Ashok, who has signed a 2-year MOU with Hyundai Motor India Limited, is related to golf. तो देखिए एक तरह से आप ब्रांड एम्बेसडर ही समझ सकते हैं। तो इंडियन गोल्फर हैं अदिति अशोक, इन्होंने Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड के साथ एक 2 साल का एमओयू साइन किया है, जिसमें इनके प्रोडक्ट्स को ये लॉन्च करती हुई आपको दिखाई देंगी। बाकी हमने हाल ही में पढ़ा था कि Hyundai Motors ने इंडिया में अपने नए मैनेजिंग डायरेक्टर को अपॉइंट किया, इनका नाम है उनसू किम।
सुशासन दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी होगा। तो गुड गवर्नेंस डे 25 दिसंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 25 दिसंबर को जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। आपको बता दें साल 2014 से ये मनाया जा रहा है और गुड गवर्नेंस वीक भी हम मना रहे हैं 20 से 25 दिसंबर के बीच में, जिसका थीम है प्रशासन गांव की ओर। भारतीय नौसेना और किस एनबीएफसी ने नौसेना कर्मियों के लिए एक सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। Indian Navy and BOB Financial Solutions have launched a co-branded credit card for Navy personnel. देखिए बीओबी फाइनेंशियल सॉल्यूशंस लिमिटेड यानी कि बीएफएसएल, जो कि एक हॉली ओन्ड सब्सिडरी है बैंक ऑफ बड़ौदा की, इसने और इंडियन नेवी ने मिलकर एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है जो भी नेवी पर्सनल है उनके लिए। तो इसमें जो है कई सारे कॉन्टैक्टलेस फीचर्स होंगे और ये रूपे प्लेटफॉर्म पर ऑफर किया जाएगा। बाकी आपको जानना चाहिए जो बीओबी फाइनेंशियल सॉल्यूशंस है इसके एमडी एंड सीईओ शैलेंद्र सिंह हैं। एनटीपीसी किस राज्य में देश की पहली हरित हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना स्थापित करेगी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी होगा। NTPC will set up India's first green hydrogen microgrid project in Andhra Pradesh. देखिए एनटीपीसी का एक प्लांट है आंध्र प्रदेश में, सीमाद्री में, विशाखापट्टनम के पास है। तो यहाँ पर जो है एनटीपीसी इंडिया का first green hydrogen microgrid project को लॉन्च करेगा। आपको बताते हैं यहाँ पर 240 किलोवाट सॉलिड ऑक्साइड इलेक्ट्रोलाइजर की सहायता से हाइड्रोजन को प्रोड्यूस किया जाएगा। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस ने स्कूल छोड़ने वालों को कौशल प्रदान करने के लिए ई लर्निंग प्लेटफॉर्म उन्नति लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So Delhi police launched e learning platform Unnati to skill school dropouts. तो देखिए कई बच्चे ऐसे होते हैं जो स्कूल छोड़ देते हैं और उसके बाद फिर सही राह पर नहीं चलते हैं, तो इसीलिए उनको स्किल प्रोवाइड किया जा सके, उनको एजुकेट किया जा सके, उनको ट्रेनिंग दी जा सके, इसके लिए दिल्ली पुलिस कमिश्नर राकेश अस्थाना ने इनिशिएटिव लिए हैं। तो इस इनिशिएटिव का नाम है उन्नति और इसको कहाँ लॉन्च किया गया? All India Council for Technical Education यानी कि AICTE auditorium New Delhi में। और आपको बता दें दिल्ली पुलिस की एक फ्लैगशिप स्कीम है युवा, उसके तहत इस उन्नति स्कीम को लॉन्च किया गया है। नीति आयोग ने संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम के साथ स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट पर हस्ताक्षर किए हैं। आपको बताना है जो ये संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम UNWFP है ये कहाँ पर स्थित है? सही आंसर ऑप्शन ए है। NITI Aayog signed statement of intent with United Nations World Food Programme. The United Nations World Food Programme is based in Rome, Italy.
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए नीति आयोग और United Nations World Food Programme ने मिलेट्स के लिए और भारत को इसमें जो है एक अग्रणी देश बनाने के लिए एमओयू साइन किया है, स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन किया है। आपको बता दें साल 2018 को भारत ने मिलेट्स के रूप में मनाया था। बाकी आपको जानना चाहिए वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है ये यूनाइटेड नेशंस की ही फूड असिस्टेंस ब्रांच है और ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी स्थापना साल उन्नीस सौ इकसठ, नाइनटीन सिक्सटी वन में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर्स रोम में है। अगले 12 महीनों में एमएसएमईज को 1000 करोड़ रुपए तक वितरित करने के लिए किस बैंक ने यू ग्रो कैपिटल के साथ सह ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर है option D. So Central Bank of India has signed a co-lending agreement with UGRO Capital to disburse up to rupees 1000 crore to MSMEs over the next 12 months. तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और यू ग्रो कैपिटल इन्होंने को लेंडिंग एग्रीमेंट साइन किया है, जिसके तहत ये अगले 12 महीनों में एमएसएमईज जो सेक्टर है इसको 1000 करोड़ रुपए तक का लोन देंगे। को लेंडिंग एग्रीमेंट मैंने आपको बताया हुआ है, यानी कि अगर 100 रुपये का लोन देना है तो 80 रुपये सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया दे देगी और 20 रुपये यू ग्रो कैपिटल दे देगा। तो मिलकर अब लोन देते हैं। बाकी आपको जानना चाहिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। एमडी एंड सीईओ मातम वेंकटा राव है। टैगलाइन है central to you since 1911। किस सामान्य बीमा कंपनी ने एच ओ सूरी को प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है? सही आंसर है option D. So IFFCO Tokio General Insurance Company has appointed H O Suri as its managing director and chief executive officer. तो एच ओ सूरी या फिर हो सूरी जो ऐसा भी आप बोलना चाहे, इन्हें एम डी एंड सी ओ बनाया है इफ्को टोक्यो जनरल इंश्योरेंस ने। बाकी आपको जानना चाहिए जो IFFCO Tokio General Insurance Company है ये एक जॉइंट वेंचर यानी कि उपक्रम है, किसके बीच में? इफ्को जिसका कि 51 शेयर है और दूसरा है जापान की टोक्यो मैरीन ग्रुप जिसके 49 स्टेक है। बाकी आपको जानना चाहिए इसका हेडक्वार्टर्स गुरुग्राम में है। वायना नेटवर्क और किस निजी क्षेत्र के बैंक को IBSI Global Fintech Innovation Awards 2021 में most effective bank fintech partnership agile and adaptable से सम्मानित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है, Vayana Network and Federal Bank have been awarded the most effective bank fintech partnership agile and adaptable at the IBSE Global Fintech Innovation Awards 2021। देखिए थोड़ा अटपटा सा है अवार्ड का नाम और जो भी इवेंट है, पर कोई नहीं, आपको देखना तो पड़ेगा। देखिए ये इवेंट हुआ है एक IBSI Global Fintech Innovation Awards 2021। तो यहाँ पर most effective bank fintech partnership agile and adaptable, तो ये तर, इस तरह के जो कैटेगरी का अवार्ड दिया है ये वयाना नेटवर्क और फेडरल बैंक इन दोनों को दिया गया है।
इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने इंडियन गैस एक्सचेंज लिमिटेड में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? सही आंसर ऑप्शन ए है। Indian Oil Corporation IOC has acquired 5% stake in Indian Gas Exchange Limited. तो यहाँ पर इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने 5% के stake Indian Gas Exchange Limited में लिया। आपको बता दें ये जो IGX है, it is the country's first automated national level exchange for the trading of natural gas. और ये जो एक्विजिशन है ये 3.7 करोड़ रुपीस में हुआ है। जो 5% स्टेक लिए हैं ये 3.7 करोड़ रुपए में लिए हैं। बाकी आपको जानना चाहिए इसके अलावा ONGC और आपका ये Torrent Gas Private Limited, Adani Total Gas Limited, इन्होंने भी 5% स्टेक इसमें लिए हुए हैं। किस कंपनी ने सऊदी अरब स्थित Power for Defence Technologies company के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर है option A. So BEL has signed an agreement with Saudi Arabia based Power for Defence Technologies को PDTC। देखिए डिफेंस सेक्टर में साझेदारी के लिए, डिफेंस सेक्टर में जो है भारत को अग्रणी बनाने के लिए भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि BEL ने Power for Defence Technologies PDTC के साथ समझौता किया है। ये एक सऊदी अरब बेस्ड कंपनी है। भारतीय नौसेना के जहाज का नाम बताइए जिसे 32 साल की शानदार सेवा के बाद सेवा मुक्त कर दिया गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं INS Vela, INS Khukri, INS Chennai या फिर INS Ranvijay. सही आंसर ऑप्शन बी होगा। So Indian naval ship Khukri was decommissioned after 32 years of glorious service. तो INS खुकरी इसको जो है विशाखापट्टनम में 32 साल की ग्लोरियस सर्विस के बाद डीकमीशनड कर दिया गया है। आपको बता दें तेईस अगस्त उन्नीस सौ, ट्वेंटी थ्री अगस्त 1989 को मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स द्वारा इसको बनाया गया था। असिग्मा नामक एक समकालीन मैसेजिंग एप्लीकेशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? सही आंसर है option B. A contemporary messaging application named Asigma has been launched by Indian Army. तो इंडियन आर्मी ने एक असिग्मा नाम की एप्लीकेशन लॉन्च की है, मैसेजिंग एप्लीकेशन है। इसकी फुल फॉर्म है Army Secure Indigenous Messaging Application. तो ये एक state of art web based application है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने किस एक्सप्रेसवे पर पहला इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम लॉन्च किया है? सही आंसर है option B. Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari launched the first intelligent transport system on Eastern Peripheral Expressway. जानेंगे इसके बारे में, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। तो देखिए जो हमारे ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी, इन्होंने दसना गाजियाबाद में फर्स्ट इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम को लॉन्च किया है। तो दसना गाजियाबाद में जो ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे है यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया है। इसकी खासियत यह है, जैसे कि नाम से पता चल रहा है, इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम, यानी कि किसी भी एक्सीडेंट को डिटेक्ट कर सकता है और इस चीज़ को जो है इंश्योर करता है कि एम्बुलेंस जो है 10 से 15 मिनट में वहाँ पर पहुँच जाए।
द टर्नओवर विजार्ड नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर है option D. So Arup Roy Choudhury is the author of the book titled the turnover wizard. तो देखिए वाइस प्रेसिडेंट एम वेंकैया नायडू ने इस पुस्तक को लॉन्च किया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और आपको बता दें अरूप रॉय चौधरी द्वारा लिखी गई है। अरूप रॉय चौधरी कौन है? ये former NTPC and NBCC chief हैं। बजाज एलियांज जनरल इंश्योरेंस ने अपना केयर फॉर हॉकी अभियान शुरू करने के लिए किस खिलाड़ी के साथ संबद्ध किया है? सही आंसर है option B. Bajaj Allianz General Insurance has associated with Rani Rampal to launch is its care for hockey campaign. देखिए बजाज एलियांज जनरल इंश्योरेंस ने केयर फॉर हॉकी कैंपेन को लॉन्च किया है और इसके लिए उन्होंने रानी रामपाल, जो कि इंडियन वुमेन्स हॉकी टीम की कैप्टन है, इनको अपने इस कैंपेन का फेस, चेहरा बनाया है। और हाल ही में हमने पढ़ा था कि बजाज एलियांज ने जो है हेल्थ प्राइम राइडर इस तरह का एक प्रोडक्ट लॉन्च किया, इस तरह की एक सर्विस लॉन्च की है। तो ये भी आप याद रखिएगा, पूछा जा सकता है हेल्थ प्राइम राइडर किस इंश्योरेंस कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया। चलिए फिर से वो क्वेश्चन देख लेते हैं जो मैंने कल आपसे पूछा था। ये क्वेश्चन हाल ही में एक एग्जाम हुआ है जिसका मैंने आपको बताया था, उसमें पूछे गए हैं Current Affairs के। The citizenship amendment bill 2019 was passed by the parliament on which date? Answer इसका ऑप्शन ए होगा 11 दिसंबर 2019। एक और क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोविड नाइन्टीन को कब महामारी घोषित किया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 11 मार्च 2020 को। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, who among the following became the first Indian women wrestler to win silver medal in world wrestling championship in October 2021? इसमें सही आंसर ऑप्शन सी है Anshu Malik. With reference to the inauguration of the international airport at Kushinagar in October 2021, which of the following statement is are correct? तो देखिए 2000 अक्टूबर 2021 को कुशीनगर उत्तर प्रदेश में इंटरनेशनल एयरपोर्ट को जो है इनोग्रेट किया गया, तो इसके संबंध में कौन सा कथन सही है या दोनों ही कथन सही है या कोई भी सही नहीं है, ऐसा बताना है। पहला है the first inaugural flight to land was of Sri Lankan Airlines, बिल्कुल सही है, जो पहली फ्लाइट यहाँ पर लैंड की गई वो श्रीलंकन एयरलाइंस की थी। दूसरा है Kushinagar became the fourth international airport of Uttar Pradesh, ये गलत है, ये तीसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना है, ठीक है, वाराणसी और लखनऊ के बाद ये तीसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना है, तो इसलिए फोर्थ नहीं है, तो तीसरा बना है कुशीनगर। तो सही आंसर ऑप्शन इसमें ए होगा, ओनली वन, केवल इसमें वन वाला सही है। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए ओनली वन। तो आप ही अगर कोई एग्जाम देते हैं इस तरह का जिसमें Current Affairs क्वेश्चन आए हों और ऑफलाइन हुआ हो वो या फिर ऑनलाइन भी हुआ, अगर उसके क्वेश्चन हो तो आप मेरे को टेलीग्राम पर सेंड कर सकते हैं। सुशासन सूचकांक 2020-21 में कौन सा राज्य शीर्ष राज्य के रूप में उभरा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए होगा। So Gujarat state has emerged as the top state in the good governance index 2020-21।
देखिए, गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2020-21 इसको प्रिपेयर किया गया है department of administrative reforms and public grievances द्वारा और इस इंडेक्स को रिलीज़ किया है union minister of home affairs and ministry of cooperation Amit Shah ji के द्वारा। आपको जानना चाहिए तीन तरह से यहाँ पर कैटेगरी बनाई है स्टेट्स की। देखिए, पहला है अदर स्टेट्स ग्रुप ए, इसमें गुजरात पहले नंबर पर है, फिर है महाराष्ट्र, फिर है Goa. Other states group B, इसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, ये टॉप थ्री हैं। North east and hill states, इसमें टॉप थ्री हैं हिमाचल प्रदेश, मिजोरम एंड उत्तराखंड। फिर है यूनियन टेरिटरीज, इसमें टॉप थ्री हैं दिल्ली, पुडुचेरी एंड दमन एंड दीव। साथ ही आपको जानना चाहिए जो ये इन्होंने गुड गवर्नेंस इंडेक्स बनाया है, इसमें टेन सेक्टर्स एंड 58 इंडिकेटर्स को कवर किया गया है। साथ ही कॉमर्स एंड इंडस्ट्री सेक्टर में टॉप पोजीशन हासिल की है उत्तर प्रदेश ने। अगर इनको समराइज़ करें तो यहाँ से आप देख सकते हैं अदर स्टेट्स ग्रुप ए में टॉप थ्री ये हैं Gujarat, Maharashtra, Goa. Other states group B में मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और north east and hill state में हिमाचल प्रदेश, मिजोरम, उत्तराखंड और यूटीज़ में दिल्ली, पुडुचेरी, दमन एंड दीव। आगे बढ़ेंगे। श्री अरबिंदो की 150वीं जयंती को उचित तरीके से मनाने के लिए गठित की गई उच्च स्तरीय कमेटी की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की है? सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी है। So Prime Minister Narendra Modi chaired the first meeting of the high level committee which has been constituted to commemorate 150th birth anniversary of Sri Aurobindo in a befitting manner. देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बैठक की जो है अध्यक्षता की है। ये फर्स्ट बैठक रही है। क्यों ये मीटिंग बुलाई गई है? जो श्री अरबिंदो रहे हैं इनकी 150th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए। आपको बता दें जो श्री अरबिंदो थे इनका जो जन्म है ये 15 अगस्त अट्ठारह सौ बहत्तर, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1872 को कोलकाता में हुआ था और इनका जो निधन हुआ ये फिफ्थ ऑफ दिसंबर 1950 को पुडुचेरी में हुआ था। अगर इनकी राइटिंग्स की बात करें तो न्यूज़पेपर वंदे मातरम ये लिखा करते थे और द लाइफ डिवाइन ये तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, the synthesis of yoga and Savitri. बाकी आपको जानना चाहिए इन्होंने पौंडीचेरी में श्री अरबिंदो आश्रम की भी स्थापना की थी। नवीनतम वाडा रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश दुनिया के शीर्ष तीन डोप उल्लंघनकर्ताओं में शामिल नहीं है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So United Kingdom is not among the world's top three dope violators in as per the latest वाडा report. इसका मतलब टॉप थ्री डोप वायलेटर्स में कौन कौन शामिल हैं? इटली, इंडिया और रशिया। इनमें भी क्या रैंक है ये भी जानेंगे। देखिए, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी यानी वाडा, इसने एक लिस्ट निकाली है कि कौन सी कंट्रीज जो है जो, जो डोपिंग होती है उसमें ज़्यादातर शामिल रही है, कहाँ से ज़्यादा जो केस हैं डोपिंग के वो रिपोर्ट किए जाते हैं। कि डोपिंग का मतलब क्या होता है, जब कोई एथलीट अपनी परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस को इन्हेंस करने के लिए कुछ इस तरह की मेडिसिन खाता है या फिर कोई एस्ट्रोइड, कोई पाउडर इस तरह से खाता है जिसकी उससे परफॉर्मेंस बहुत बढ़ जाए, ठीक है, तो वो नेचुरल परफॉर्मेंस नहीं कहलाती, वो आपने उसको इन्हेंस किया है कुछ वो लेकर, प्रोडक्ट्स लेकर, तो उसको बोलते हैं डोपिंग। तो देखिए इसमें पहले नंबर पर रशिया है जिसमें 167 केसेस रिपोर्ट किए गए हैं। उसके बाद आपका है इटली 157 और इंडिया में 152 anti doping rule violations report किए गए हैं। सबसे ज़्यादा बॉडी बिल्डिंग में रिपोर्ट किए गए हैं भारत में 57, तो ये आप याद रखेंगे। पहले पर रशिया, फिर इटली और तीसरे पर है भारत। बाकी आपको जानना चाहिए वर्ल्ड एंटी डोपिंग का हेडक्वार्टर्स मॉन्ट्रियल कनाडा में है, प्रेसिडेंट विटोल्ड बानका हैं और इसकी स्थापना 10 नवंबर 1999 में हुई थी। वाडा जो है ना friends, world anti doping agency, इसका हेडक्वार्टर्स एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो इसको आप याद रखेंगे। हिमाचल इसने किस टीम को हराकर पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी जीती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So Himachal Pradesh defeated Tamil Nadu to clinch the Vijay trophy, Vijay Hazare trophy for the first time ever. तो देखिए यहाँ से भी एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि, कि कौन सी भी बार जीती है, तो आपको याद रखना है हिमाचल प्रदेश ने पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी जीती है। किसको हराया फाइनल में? तमिलनाडु को हराया। कहाँ पर हुआ मैच? सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर में हुआ। आपको बता दें इस मैच का नतीजा वीजेडी मेथड यानी कि वी जयादेवन मेथड के थ्रू किया गया है। आपको बता दें जो डकवर्थ लुईस नियम है वो घरेलू क्रिकेट मैचेस में यहाँ पर यूज़ नहीं किया जाता, उसके बदले वीजेडी मेथड अब यूज़ किया जाता है। तो मान लीजिए बारिश हो रही है या फिर रोशनी कम है, उसकी वजह से मैच को जो है रोकना पड़े, तो उसके बाद रिजल्ट कैसे घोषित किया जाए, ये वीजेडी मेथड से चुना जाता है। तो इसका फाइनल का रिजल्ट भी इसी तरह से चुना गया इस बार। आपको जानना चाहिए हिमाचल टीम के कैप्टन ऋषि धवन रहे और तमिलनाडु टीम के कैप्टन रहे विजय शंकर। बाकी आपको जानना चाहिए विजय हजारे ट्रॉफी में जो सबसे सक्सेसफुल टीम है ये तमिलनाडु है, तो इस बार ये फाइनल में हार गई है। विजय हजारे ट्रॉफी कौन सा है? लिमिटेड ओवर्स क्या ये प्रतियोगिता होती है, 50 ओवर्स की प्रतियोगिताएं होती है। राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला यानी एनडीटीएल ने विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी यानी वाडा की मान्यता पुनः प्राप्त कर ली है। आपको बताना है एनडीटीएल की वाडा, एनडीटीएल की वाडा मान्यता कब जो है निलंबित की गई थी। एनडीटीएल की जो वाडा द्वारा जिसको मान्यता दी गई वो कब निलंबित की गई थी, ये आपको बताना है। सही आंसर होगा option B. The National Dope Testing Laboratory has regained the World Anti Doping Agency accreditation. NDTL's WADA accreditation was suspended on 20th of August 2019.
देखिए, जो नेशनल डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी है इसको फिर से जो है मान्यता प्राप्त हो गई है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी वाडा से। आपको बता दें 20 अगस्त 2019 को वाडा ने एनडीटीएल की जो मान्यता है उसको रद्द कर दिया था, क्योंकि कई सारे ऐसे रूल्स थे जिनको ये फॉलो नहीं कर रहा था, कुछ ऐसे स्टैंडर्ड्स थे, प्रोटोकॉल्स थे जिनको ये फॉलो नहीं कर रहा था। बी एफ, बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2021 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर है option D. So Akane Yamaguchi won the women's singles title at BWF World Championship 2021। तो देखिए BWF वर्ल्ड चैंपियनशिप ये हुए है हुएल्वा स्पेन में, और यहाँ पर वीमेंस सिंगल टाइटल जीता है जापान की एकेन यामागुची। इन्होंने हराया ताई जू यिंग को। और इनसे पहले हम एक क्वेश्चन कर चुके हैं MCQ फॉर्मेट में कि मेन सिंगल्स टाइटल किसने जीता है, ये सिंगापुर के लॉ किन यू ने जीता है। सैफ यू, सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप किस देश ने जीती? सही आंसर है option D. So Bangladesh won SAFF under 19 women's championship. तो देखिए बांग्लादेश अंडर 19 विमेंस टीम ने भारत को हराया 1-0 से, और इसी तरह इन्होंने SAFF under 19 women's football championship जीती है। कहाँ पर हुआ ये? ये हुआ है आपका वीर श्रेष्ठ शहीद सिपोय मोहम्मद मुस्तफ़ा कमाल स्टेडियम ढाका बांग्लादेश में। ठीक है, तो अंडर 19 विमेंस टीम यहाँ पर बांग्लादेश की विजेता घोषित की गई। आपको जानना चाहिए शहीदा अख्तर रिपा ये बांग्लादेश की हैं, इन्होंने सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पर गोल्स दागे हैं और इसलिए इनको मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर जो है घोषित किया गया है। ठीक है, ये फुटबॉल की बात हो रही है, आप ये समझ ही गए होंगे 1-0 से। सिद्धा दिवस किस भारतीय ऋषि के जन्मदिन की पूर्व संध्या पर मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर है option A. So Siddha day is observed on the eve of the birth, on the eve of the birthday of Indian sage Agathiyar. देखिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है सिद्धा डे मनाती है। कब मनाती है सिद्धा? तो ये मार्गाची मंथ में जो है अगतियार जो ये संत रहे इनका बर्थडे हर साल मनाया जाता है। आपको बता दें इस साल 23 दिसंबर 2021 को सिद्धा डे मनाया गया है। किसके द्वारा मनाया जाता है? Central Council for Research in Siddha, National Institute of Siddha and Directorate of Indian Medicine and Homeopathy द्वारा, साथ ही गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु के द्वारा। आपको जानना चाहिए नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ सिद्धा ये चेन्नई में है, तंबरम चेन्नई में स्थित है।
भारत सरकार और किस बैंक ने ऊर्जा सुधार कार्यक्रम मध्य प्रदेश के लिए 140 मिलियन यूरो कम ब्याज ऋण और 2 मिलियन यूरो अनुदान के लिए समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन ए है। The Government of India and KfW signed agreements for 140 million euro reduced interest loan and 2 million euro grant for energy reform program Madhya Pradesh. देखिए जर्मन डेवलपमेंट बैंक है ये के के एफ डब्ल्यू, हमने इस, इससे पहले भी पढ़ चुके हैं हम इससे संबंधित एक MCQ. साथ ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन्होंने एक साइन किया है एक एग्रीमेंट। इसके तहत क्या होगा, मध्य प्रदेश में एनर्जी रिफॉर्म्स के लिए जो है 2 मिलियन यूरो ग्रांट करेगी ये, साथ ही कम इंटरेस्ट पर लोन देगी 140 मिलियन यूरो का। तो ये काफ़ी कम इंटरेस्ट पर लोन दिया जाएगा 140 मिलियन यूरो का। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री ने ट्राइफेड के कितने शहद किसान उत्पादक संगठनों का उद्घाटन किया है? सही आंसर है option C. Union Minister of Tribal Affairs inaugurated 14 honey farmer producer organisations of TRIFED. तो देखिए Union Minister of Tribal Affairs इन्होंने जो है 14 हनी फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन इनको जो है इनोग्रेट किया है। और इसके अलावा यूनिसेफ और ट्राइफेड इन दोनों ने एक एमओयू भी साइन किया है ट्राइबल संवाद नेटवर्क को लेकर। बाकी आपको जानना चाहिए जो ट्राइफेड है इसके चेयरमैन है राम सिंह राठवा, ये आप याद रखेंगे। और ट्राइफेड की स्थापना 1987 को हुई थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में बनास डेयरी संकुल की आधारशिला रखी है? सही आंसर है option C. Prime Minister Narendra Modi laid the foundation foundation stone of Banas Dairy Sankul in Varanasi, Uttar Pradesh. देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में 22 डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जिनकी कॉस्ट 870 करोड़ रुपीस है, इनकी जो है आधारशिला रखी है। तो यहाँ पर इन्होंने एक तो बानस डेयरी संकुल इसकी आधारशिला रखी, ये कहाँ पर है? UP State Industrial Development Authority Food Park Varanasi में। तो 30 एकड़ की लैंड में फैला हुआ है, 475 करोड़ रुपए से जो है इसको बनाया जाएगा। तो यहाँ पर जो है five lakh litres, five lakh litre of milk per day process किया जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट है, आप देख सकते हैं। साथ ही इन्होंने लोगों को जो है उनके जो रेजिडेंशियल राइट्स हैं वो भी दिए हैं, घरौनी जिनको बोलते हैं, 20 लाख रेजिडेंट्स को। बाकी आपको जानना चाहिए इन्होंने वाराणसी में ही biogas based electricity generation plant इसकी आधारशिला रखी है। और जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड और ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स द्वारा डेवलप किए गए एक पोर्टल और लोगों को भी इन्होंने जो है इनोग्रेट किया है, लॉन्च किया है। ये है वो लोगो।
किस कंपनी ने प्रतिष्ठित ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2021 प्राप्त किया? सही आंसर है option D. So NALCO bagged the prestigious energy conservation award 2021। तो देखिए नालको मतलब नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड, तो इसका जो स्मेल्टर एंड पावर प्लांट है अंगुल में, इसने जो है एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड 2021 जीता है। ये अवार्ड दिया गया इसको सीआईआई द्वारा। बाकी आपको जानना चाहिए नालको का हेडक्वार्टर्स भुवनेश्वर उड़ीसा में है। चेयरमैन एंड एमडी है श्रीधर पात्रा। किस कंपनी ने 230 मिलियन यूएस डॉलर में एडसिल का अधिग्रहण करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन बी है। So Wipro has signed an agreement to acquire Adsil for 230 million US dollar. तो यहाँ पर देखिए जो एडजिल है ये एक साइबर सिक्योरिटी कंसल्टिंग प्रोवाइडर है, तो इसको जो है एक्वायर करेगी विप्रो। 230 मिलियन यूएस डॉलर की डील यहाँ पर होने वाली है। बाकी आपको जानना चाहिए दोनों ही कंपनी मिलकर विप्रो साइबर ट्रांसफॉर्म को बनाएंगी। निम्नलिखित में से किसने अपने कर्मचारियों के लिए निरंतर सीखने और कौशल विकास को प्रोत्साहित करने के लिए यूडेमी बिजनेस के साथ अपनी साझेदारी की घोषणा की है? सही आंसर है option A. So NPCI has announced its partnership with Udemy Business to encourage continuous learning and skill development for its employees. देखिए National Payments Corporation of India NPCI अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको अलग अलग तरह की ट्रेनिंग देता है, जैसे artificial intelligence, machine learning, blockchain, distributed ledger technology, ठीक है। तो यही ट्रेनिंग को कंटिन्यू रखने के लिए एनपीसीआई ने यूडेमी बिजनेस के साथ अपनी पार्टनरशिप की है। बाकी आपको जानना चाहिए एनपीसीआई की स्थापना 2008 में हुई थी, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है, MD and CEO Dilip Asbe. Real time bus tracking online ticket booking के लिए किस राज्य ने चलो ऐप लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So Maharashtra state launch Chalo app for real time bus tracking online ticket booking. देखिए महाराष्ट्र के tourism and environment minister Aditya Thackeray ने एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है, चलो मोबाइल एप्लीकेशन। साथ ही उन्होंने चलो स्मार्ट कार्ड भी लॉन्च किया है, जिसके थ्रू आप जो है बेस्ट बस इनके टिकट्स ले सकते हैं। महाराष्ट्र की बात करें, आप जानते हैं चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे हैं, गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं, कैपिटल मुंबई है। बैचलर डैड नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर ऑप्शन बी है। So Tusshar Kapoor is the author of the book titled Bachelor Dad. तो देखिए आपको पता होगा साल 2016 में सरोगेसी के थ्रू ये पिता बने थे, इनके लड़के का नाम है लक्ष्य कपूर। तो यही एक्सपीरियंस इन्होंने शेयर किया है कि सिंगल डैड होना कैसा होता है। बैचलर डैड नाम की इनकी बुक लॉन्च हुई है।
किस बैंक ने ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड को प्रमोटर श्रेणी से सार्वजनिक श्रेणी के शेयरधारक के रूप में पुनर्वर्गीकृत किया है? सही आंसर है option B. So Axis Bank has reclassified the Oriental Insurance Company Limited from promoter category to public category shareholder in the bank. देखिए फ्रेंड्स, जो ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी है ये एक्सिस बैंक में प्रमोटर कैटेगरी शेयर होल्डर के रूप में जो है अब तक थी, अब इसको पब्लिक कैटेगरी में कन्वर्ट कर दिया गया है, रिक्लासीफाई कर दिया गया है। आपको बता दें जो ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी है ये आपका, इसका एक्सिस बैंक में 0.17% स्टेक है। बाकी आप जानते हैं एक्सिस बैंक के सीईओ अमिताभ चौधरी हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और टैगलाइन है बढ़ती का नाम जिंदगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रिट्जर पुरस्कार विजेता ब्रिटिश इटालियन वास्तुकार रिचर्ड रोजर्स का हाल ही में निधन हो गया है। उन्हें किस वर्ष वास्तुकला के नोबेल पुरस्कार के रूप में जाने वाला प्रिट्जर पुरस्कार मिला था? सही आंसर है ऑप्शन ए। सो देखिए, Pritzker Prize winning British Italian architect Richard Rogers has passed away. He received the Pritzker Prize known as the Nobel Prize of Architecture in 2007. देखिए जो रिचर्ड रोजर्स थे ये British Italian Pritzker Prize winning architect रहे हैं। इटली में ही इनका जन्म हुआ था और इनकी हाल ही में जो है 88 की एज में इनका निधन हो गया है। आपको जानना चाहिए जो प्रिट्जर प्राइज़ है इसको नोबेल प्राइज़ ऑफ आर्किटेक्चर बोला जाता है। ये इन्होंने जीता था साल 2007 में। और कौन-कौन से इनके फेमस आर्किटेक्चर अचीवमेंट्स हैं? World Trade Center in New York, Centre Pompidou in Paris, Millennium Dome in London. अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर है option C. So International Day of Epidemic Preparedness is celebrated on December 27। तो 27 दिसंबर को मनाया जाता है International Day of Epidemic Preparedness. सबसे पहले साल 2020 में मनाया गया था। किस विद्यालय ने प्रतिष्ठित Times Higher Education Asia Awards 2021 में Digital Innovation of the Year पुरस्कार जीता है? सही आंसर है option D. So OP Jindal Global University has won the Digital Innovation of the Year award at the distinguished Times Higher Education Asia Awards 2021. देखिए यहाँ पर Times Higher Education Asia Awards 2021 में Digital Innovation of the Year award जीता है ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी ने। बाकी आपको जानना चाहिए Leadership and Management Team of the Year ये जीता है Kalinga Institute of Industrial Technology ने। आरईसी लिमिटेड ने बिजली क्षेत्र और नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर है option A. REC Limited has entered into an agreement with KfW Bank for financing power sector and renewable energy projects. देखिए रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करने के लिए आरईसी लिमिटेड ने KfW डेवलपमेंट बैंक, ये जर्मन बैंक है, इसके साथ 169.5 मिलियन यूएस डॉलर के लोन के लिए एग्रीमेंट साइन किया है। और हाल ही में हमने पढ़ा था कि भारत सरकार ने इस के एफ डब्ल्यू बैंक के साथ एक लोन एग्रीमेंट साइन किया है जिसका उपयोग मध्य प्रदेश में एनर्जी रिफॉर्म प्रोग्राम्स के लिए किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। दुनिया के सबसे शक्तिशाली अंतरिक्ष दूरबीन को फ्रेंच गुयाना के कोरू अंतरिक्ष केंद्र से कक्षा में प्रक्षेपित किया गया है। इस दूरबीन का नाम किसके नाम पर रखा गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. The world's most powerful space telescope blasted off into orbit from Kourou Space Center in French Guiana. The telescope is named after James E. Webb. देखिए जानेंगे इसके बारे में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल स्पेस टेलीस्कोप है और इसको इसकी कक्षा में छोड़ दिया गया है। किसके थ्रू? एरियाना 5 रॉकेट। ये कहाँ से छोड़ा गया है? फ्रेंच गयाना के कोरू स्पेस सेंटर से। आपको बता दें ये जो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है इसको नासा ने बनाया है। किसके साथ मिलकर? यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कैनेडियन स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर। अच्छा, ये इतना पावरफुल है, न्यूज़पेपर में तो इस तरह की रिपोर्ट दी गई थी कि यदि आप इसको चंद्रमा पर रखते हैं इस टेलीस्कोप पर, तो ये धरती पर उड़ रही किसी मक्खी को भी डिटेक्ट कर सकता है, अच्छे से उसको जो है डिटेक्ट कर सकता है। तो इतना पावरफुल ये टेलीस्कोप है। तो बिग बैंग के बाद जो भी आकाश गंगाएं जो बनी हैं, ठीक है, उनके बारे में ये बताएगा और ब्रह्मांड के कई सारे राज ये खोलेगा। बाकी आपको जानना चाहिए, फॉर्मर नासा डायरेक्टर रहे हैं, ठीक है, उनके नाम पर है ये जेम्स वेब जो रहे हैं, इनके नाम पर इस टेलीस्कोप का नाम दिया गया है। तमिलनाडु सरकार ने राज्य गीत के रूप में तमिल थाई वस्तु की घोषणा की है। यह गीत किसके द्वारा लिखा गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D. The Tamil Nadu government announced Tamil Thai Vazhthu as the state anthem. The song was written by Manonmaniam Sundaram Pillai. तो देखिए तमिल थाई वल्थु, जिसे आप कहेंगे इन्वोकेशन टू मदर तमिल, ये तमिलनाडु का स्टेट एंथम है और इसको जो लिखा है ये मनोन्मनियम सुंदरम पिल्लई ने इसको लिखा है और कंपोज किया है एम एस विश्वनाथन ने। तो देखिए 17 दिसंबर को हाल ही में तमिलनाडु गवर्नमेंट ने कहा था कि हम इसको जो है स्टेट एंथम डिक्लेयर करते हैं और कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हो या फिर गवर्नमेंट ऑफिसेज हो, यहाँ पर इसको जो है गाया जाएगा और सभी को इसके लिए जो है खड़ा भी होना पड़ेगा इसके सम्मान में। आपको बता दें जो तमिलनाडु के नेबर में जो यूनियन टेरिटरी है पुडुचेरी, इसका भी ये ऑफिशियल सॉन्ग है। अच्छा, और अगर हम और अगर हम स्टेट सॉन्ग या फिर स्टेट एंथम की बात करें तो देखिए कर्नाटक का भी है जय भारता जननीय तनुजते, बिहार का भी है मेरे भारत के कंठहार, ये स्टेट सॉन्ग है। उड़ीसा का भी है बंदे उत्कल जननी।
निम्नलिखित में से कौन सीमा पार भुगतान या फिर एनआरआई प्रेषण के लिए यूपीआई पर लाइव होने वाला पहला भारतीय बैंक बन गया है? सही आंसर है option D. So IndusInd Bank has become the first Indian bank to go live on UPI for cross border payments NRI remittances. देखिए, विदेश से कोई पैसा भेजना चाहता है भारत में तो वो अब जो है अपनी यूपीआई आईडी को भी यूज़ करके सेंड कर सकता है। ठीक है, तो ये जो भी इंडस इंडसइंड बैंक के जो कस्टमर हैं वो इस तरह की सुविधा ले सकते हैं। तो इस तरह की सुविधा प्रोवाइड कराने वाला ये फर्स्ट इंडियन बैंक बन गया है जो कि यूपीआई की साथ सहायता से क्रॉस बॉर्डर पेमेंट की फैसिलिटी देता है। बाकी आपको जानना चाहिए इंडसइंड बैंक के एमडी एंड सीईओ सुमंत कथपालिया हैं। हेडक्वार्टर्स पुणे महाराष्ट्र में है। टैगलाइन है we make you feel richer. किस बैंक ने लेंडिंग कार्ड फाइनेंस लिमिटेड के साथ सह ऋण व्यवस्था में प्रवेश किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D. So Punjab National Bank has entered into a co lending arrangement with Lending Card Finance Limited. तो देखिए, पंजाब नेशनल बैंक ने यहाँ पर को लेंडिंग एग्रीमेंट साइन किया है एनबीएफसी के साथ। इसका नाम है लेंडिंग कार्ड फाइनेंस लिमिटेड। तो जो भी अनसर्व्ड या फिर अंडर सर्व्ड सेक्टर हैं उनको ये जो है क्रेडिट प्रोवाइड कराएंगे दोनों ही मिलकर। बाकी आप जानते हैं पीएनबी का हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। सीईओ एस एस मल्लिकार्जुन राव हैं। टैगलाइन है the name you can bank upon. भारतीय रिजर्व बैंक ने एमयूएफजी बैंक लिमिटेड पर उसके निर्देशों का पालन न करने के लिए 30 लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है। आपको बताना है एमयूएफजी बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शंस आपके सामने है इंडिया, जापान, मालदीव्स या फिर साउथ कोरिया। सही आंसर है option B. The Reserve Bank of India has imposed a monetary penalty of 30 lakh rupees on MUFG Bank Limited for non-compliance with its directions. MUFG Bank is headquartered in Japan. ठीक है, तो आरबीआई की डायरेक्शंस को इसने नहीं माना है, इसलिए एमयूएफजी बैंक पर 30 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है, जो इसकी इंडिया में जो इसकी ब्रांच है उस पर। आपको बता दें ये जो एमयूएफजी बैंक है यानी कि मित्सुबिशी यूएफजे फाइनेंशियल ग्रुप, ये जापान का लार्जेस्ट बैंक है और इसका हेडक्वार्टर्स टोक्यो जापान में है। पेटा इंडिया के 2021 पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में किसे नामित किया गया है? सही आंसर है option A. So Alia Bhatt has been named PETA India 2021 person of the year. PETA की फुल फॉर्म क्या है ये भी पूछ ली जाती है एग्जाम में। People for the ethical treatment of animals, ये कई बार पूछा गया है। ठीक है, तो पेटा की जो इंडिया में ब्रांच है तो इसने डिक्लेयर किया है कि जो एक्ट्रेस है आलिया भट्ट, इनको हम इनके एनिमल फ्रेंडली नेचर की वजह से 2021 का पर्सन ऑफ द ईयर नामित करते हैं। आपको बता दें जो ये पेटा है ये एक अमेरिकन एनिमल राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है।
केंद्र द्वारा पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण यानी कि पीएफआरडीए के अंशकालिक सदस्य के रूप में किसे नामित किया गया है? सही आंसर है option B. So Vandita Kaul has been appointed by the centre as part time member of the Pension Fund Regulatory and Development Authority. तो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने यहाँ पर वंदिता कौल जो कि एडिशनल सेक्रेटरी हैं डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज में, इनको Pension Fund Regulatory and Development Authority PFRDA में पार्ट टाइम मेंबर बनाया है। आपको जानना चाहिए जो पीएफआरडीए ये भी एक रेगुलेटरी संस्था है, रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी स्थापना 23 अगस्त 2003 को की गई थी और ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के ज्यूरिसडिक्शन में आती है और इसके चेयरमैन है सुप्रतिम बंदोपाध्याय। आरबीएल बैंक के अंतरिम प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option B. So Rajeev Ahuja has been appointed as the interim managing director and chief executive officer of the RBL bank. तो देखिए आरबीएल बैंक के जो फिलहाल एमडी एंड सीईओ रहे अब तक विश्ववीर आहूजा, तो इन्होंने स्टेप डाउन कर दिया, यानी कि इन्होंने अपने पद को छोड़ दिया है। इनके बदले अब राजीव आहूजा को जो है managing director and chief executive officer इस बैंक का बनाया गया है। साथ ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने योगेश के दयाल, इनको जो है आरबीएल बैंक के एडिशनल डायरेक्टर के रूप में जो है नामित किया है। बाकी आप जानते हैं आरबीएल बैंक का हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में, टैगलाइन है अपनों का बैंक। भारत ने पंजाब सेक्टर में किस वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली को तैनात करना शुरू कर दिया है? सही आंसर होगा option A. India has started deploying S four hundred air defence missile system in the Punjab sector. देखिए इंडियन एयरफोर्स ने यहाँ पर पंजाब सेक्टर में S four hundred air defence missile system को जो है डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है। आप सभी जानते होंगे पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की डील के डील में जो है भारत इस सिस्टम को रशिया से ले रहा है। ठीक है, रशिया में बन रहा है इस, तो रशिया से इसकी डील हुई थी, काफ़ी सौदेबाजी की गई, बार्गेनिंग की गई, उसके बाद जो है काफ़ी पैसे कम करा कर यहाँ पर इसको अब भारत लाया जा रहा है इस सिस्टम को। आपको जानना चाहिए एस फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड का मतलब क्या है कि 400 किलोमीटर तक के टारगेट को डिटेक्ट कर सकती है। मान लीजिए कोई 400 किलोमीटर के दूरी तक, दूरी से मान लीजिए कोई एयर अटैक, एयर अटैक होता है तो ये इसको, तो इसमें से जो, इसमें जो मिसाइल है वो मिसाइल जो है जाकर उस टार, उस जो अटैक होता है, जो अटैक दूसरी तरफ से आ रहा है उसको हवा में ही नष्ट कर देगी। ठीक है, तो अलग-अलग रेंज के हैं, 400 किलोमीटर तक की एक मिसाइल है, एक 250 किलोमीटर रेंज की है, एक 120 किलोमीटर रेंज की है, एक 40 किलोमीटर रेंज की है। तो रेंज के हिसाब से तो मैक्सिमम 400 है।
भारतीय रिजर्व बैंक ने भुगतान प्रणाली ऑपरेटरों one MobiKwik systems private limited और किस पर विनियामक अनुपालन में कमियों के लिए प्रत्येक पर एक करोड़ का जुर्माना लगा है? सही आंसर है option C. The Reserve Bank of India imposed a penalty of rupees one crore each on payment systems operators One MobiKwik Systems Private Limited and Spice Money Limited for deficiencies in regulatory compliance. ठीक है, तो आप याद रखेंगे, एक तो इन दोनों पर वन मोबीक्विक सिस्टम पर और स्पाइस मनी, इन दोनों पर एक करोड़ का जुर्माना लगा है आरबीआई ने। हरभजन सिंह जिन्होंने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की, 417 विकेट और दो सौ उनहत्तर एक दिवसीय विकेट के साथ चौथे सबसे अधिक टेस्ट विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज थे। उन्होंने टेस्ट में कितने शतक बनाए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. Harbhajan Singh who announced his retirement from cricket was the fourth highest test wicket taker with 417 wickets and 269 ODI caps. He scored two centuries in test. तो देखिए, veteran Indian spinner Harbhajan Singh ने रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है क्रिकेट के सभी प्रारूपों से। आपको बता दें, इन्होंने 103 टेस्ट मैचेस खेले और 417 विकेट्स लिए हैं और ये इंडिया के फोर्थ हाईएस्ट विकेट टेकर हैं टेस्ट क्रिकेट में। साथ ही इन्होंने दो टेस्ट सेंचुरीज भी लगाई हुई हैं। इन्होंने अगर हम वनडे इंटरनेशनल की बात करें तो 236 वनडे इंटरनेशनल खेले जिसमें 269 विकेट्स लिए हैं। साथ ही 28 टी ट्वेंटीज खेले इंडिया के लिए और 25 विकेट्स लिए हैं। आपको बता दें, 17 साल की उम्र में इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बेंगलुरु में मार्च 1998 में पदार्पण किया था। टाटा मोटर्स ने एक पंजीकृत वाहन स्क्रैपिंग सुविधा की स्थापना का समर्थन करने के लिए किस राज्य सरकार के साथ हाथ मिलाया है? सही आंसर है option C. Tata Motors has joined hands with Maharashtra state government to support setting up of a registered vehicle scrapping facility in the state. तो देखिए, राज्य में रजिस्टर्ड व्हीकल स्क्रैपिंग फैसिलिटी को जो है सेटअप करने के लिए महाराष्ट्र सरकार और टाटा मोटर्स ने हाथ मिला है। हाल ही में हमने पढ़ा था कि आदित्य ठाकरे ने महाराष्ट्र में जो है बेस्ट चलो एक चलो ऐप लॉन्च किया था, बेस्ट चलो ऐप, है ना। तो ये आप याद रखेंगे, MCQ फॉर्मेट में हमने किया था, ऑनलाइन टिकट बुकिंग के लिए चलो ऐप लॉन्च की थी। भारतीय इस्पात प्राधिकरण के निदेशक वाणिज्यिक के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? सही आंसर होगा option D. So Vajendra Srinivas Chakravarti has taken charge as director commercial of Steel Authority of India, यानी कि सेल। तो सेल के डायरेक्टर बने हैं वी एस चक्रवर्ती। बाकी आप जानते हैं कि सेल की चेयरमैन सोमा मंडल हैं, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है।
पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी रे एलिंगवर्थ का निधन हो गया, वह किस देश के लिए खेले? सही आंसर है option A. So former cricket player Ray Illingworth passed away, he played for England. ठीक है, तो इंग्लैंड क्रिकेट के कैप्टन रहे ये पहले और इस टीम को कोच भी किया, तो इनका हाल ही में निधन हो गया। ये यॉर्कशायर काउंटी के लिए भी खेले। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रतिस्पर्धा कानून में सहयोग को बढ़ावा देने और मजबूत करने के लिए भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी सीसीआई और किस देश के प्रतिस्पर्धा आयोग के बीच एक समझौते पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दी है? सही आंसर है option C. The union government approved signing of a pact between Competition Commission of India and Competition Commission of Mauritius for strengthening of cooperation in competition law. ठीक है, तो देखिए यहाँ पर केंद्र सरकार ने जो हमारी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया और कंपटीशन कमीशन ऑफ मॉरिशस, इन दोनों के बीच में एक पैक्ट को जो है ए, मतलब अप्रूव कर दिया है। तो कोई इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करनी हो, ठीक है, और कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव कोई लेना हो तो ये दोनों आपस में साझेदारी से कर सकते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय चार्टर्ड अकाउंट अकाउंटेंट्स संस्थान यानी कि आईसीएआई और किस देश के बीच सदस्य प्रबंधन और पेशेवर नैतिकता में आपसी सहयोग स्थापित करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दी? सही आंसर है option A. The Union Cabinet approved the signing of MOU between the Institute of Chartered Accountants of India and Poland to establish mutual cooperation in member management and professional ethics. तो देखिए यहाँ पर कई तरह के फील्ड जो होते हैं, जैसे कई तरह के एरिया होते हैं, member management, professional ethics, technical research, CPD, professional accountancy training, इन सभी में सहयोग के लिए भारत ने, भारत की ओर से Institute of Chartered Accountants of India ने Polish Chamber of Statutory Auditors इसके साथ एग्रीमेंट किया है, एमओयू किया है। इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक ने अर्ध शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में बैंकिंग उत्पादों और सेवाओं के लिए किस बैंक के साथ भागीदारी की? सही आंसर है option D. India Post Payments Bank has partnered with HDFC Bank for banking products and services in semi urban and rural areas. ठीक है, तो semi urban and rural areas में कस्टमर्स को banking products and services provide कराने के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक और एचडीएफसी बैंक ने एमओयू साइन किया है। बाकी आपको जानना चाहिए एचडीएफसी बैंक के सीईओ शशिधर जगदीशन है, आप सभी जानते हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. बाकी अगर हम बात करें इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक की तो सीईओ जे वेंकटरामू है, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है, टैगलाइन है आपका बैंक आपके द्वार। वित्तीय समावेशन के लिए किस बैंक ने मोस्ट इनोवेटिव बेस्ट प्रैक्टिस के लिए प्रतिष्ठित सीआईआई अवार्ड जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So HDFC Bank won coveted CII award for most innovative best practice for financial inclusion. जानेंगे इसके बारे में। देखिए आप सभी जानते हैं HDFC Bank Government of India के जो कॉमन सर्विस सेंटर्स हैं इनके साथ मिलकर फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए कई तरह के प्रोग्राम चला रही है। तो इसी को रिकॉग्नाइज किया गया है सीआईआई द्वारा। इसने एचडीएफसी बैंक के इस प्रयास को मोस्ट इनोवेटिव बेस्ट प्रैक्टिस का दर्जा दिया है। साथ ही आपको जानना चाहिए, हाल ही में हमने पढ़ा था कि इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक इसने एचडीएफसी बैंक के साथ पार्टनरशिप की है। किसके लिए? जो सेमी अर्बन और रूरल एरियाज हैं यहाँ पर बैंकिंग प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को पहुँचाने के लिए। आगे बढ़ते हैं। कार्ड ऑन फाइल यानी कि COF टोकन के लिए नई समय सीमा क्या है? सही आंसर होगा option B. So June 30 2022 is the new deadline for the card on file tokenization. पहली बात आप ये याद रखेंगे, COF इसका मतलब क्या हुआ? Card on file. तो देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो कार्ड टोकनाइजेशन लागू करने की जो डेडलाइन है उसको छः मंथ और बढ़ा दिया, यानी कि अब कर दिया है 30 जून 2022 तक। क्योंकि कई सारी जो इंडस्ट्री बॉडीज़ हैं वो लोग कह रहे थे कि हम इसके लिए तैयार नहीं हैं, तो इसको थोड़ा बढ़ाया जाए। आपको बता दें कार्ड ऑन फाइल या COF का मतलब होता है, देखिए जो पेमेंट गेटवे हैं या मर्चेंट्स हैं या आपके जो कार्ड की इन्फॉर्मेशन को जो स्टोर करते हैं ताकि आपकी ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो पाए, उसको बोलते हैं कार्ड ऑन फाइल। इससे पहले डेडलाइन 31 दिसंबर 2021 तक थी, यानी कि जो कार्ड टोकनाइजेशन था ये 1 जनवरी 2022 से लागू होना था। आप सभी जानते हैं कार्ड टोकनाइजेशन के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो आपकी कार्ड की डिटेल्स होती हैं, जैसे आपका ये आपका सीवीवी नंबर हो गया, एक्सपायरी डेट हो गया, ठीक है, तो ये सब जो है अब एक कोड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जैसे अमेज़ोन है, फ्लिपकार्ट है और जोमेटो है, इनके पास आपकी कार्ड की डिटेल्स सेव रहती हैं। तो आरबीआई ने इनको कहा है कि आप एक तो डिटेल्स सब हटा देंगे, बाकी जो ये आपके जो कार्ड इशू करते हैं, जो मास्टर कार्ड, वीज़ा, रूपे कार्ड, ठीक है, जो भी इनको बैंक वगैरह जो भी इनको इशू करते हैं, उनको भी कहा गया है कि आप जो है अब से जो है इनको कोड जनरेट कीजिएगा। किसी को पेमेंट करना होगा तो वो कोड जनरेट होगा, ठीक है। तो इसके लिए कोई ऐप वगैरह का यूज़ हो, होगा, ये तो आगे ही पता चलेगा जब ये प्रैक्टिस में आएगा, ठीक है। वैसे यूपीआई में ये कार्ड टोकनाइजेशन अभी यूज़ होता है, ऐसा नहीं है कि ये नया सिस्टम है, ये आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये साथ ही आप ये भी जानिएगा, सीवीवी आपने देखा होगा ना, आप डालते हैं सीवीवी, कार्ड के पीछे लिखा होता है ना सीवीवी, वो नंबर आप डालते हैं, तो उसकी फुल फॉर्म जरूर बताइएगा क्या होता है। ऑर्गेनाइज्ड रिटेलर्स एसोसिएशन ने किसे अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So T S Sridhar has been appointed by Organised Retailers Association as its president. तो ऑर्गेनाइजेशन रिटेलर्स एसोसिएशन, देखिए ये साउथ इंडिया में जो भी ये मोबाइल रिटेल चेन्स हैं इनका एक फोरम है। तो इसके जो प्रेसिडेंट बनाए गए हैं ये टी एस श्रीधर बनाए गए हैं। केवल आप इतना याद रखिएगा, ऑर्गेनाइज्ड रिटेलर्स एसोसिएशन इसके प्रेसिडेंट बनाए गए हैं टी एस श्रीधर।
ध्रुव सीतवाला को हराकर अपना ग्यारहवां राष्ट्रीय बिलियर्ड्स खिताब किसने जीता है? ऑप्शन है आपके सामने और सही आंसर होगा option C. So Pankaj Advani won his 11th national billiards title after defeating Dhruv Sitwala. देखिए जानेंगे इस न्यूज़ के बारे में। देखिए पहले आपको ये जानना चाहिए Pankaj Advani 24 time world champion है, ठीक है। क्यूइस्ट है, क्यूइस्ट का मतलब होता है cueist is a person who plays snooker, pool और बिलियर्ड्स, ठीक है। जो स्नूकर और बिलियर्ड्स ये सब खेलते हैं उनको बोलते हैं क्यूइस्ट। ये आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, पूछा जाता है किससे संबंधित है क्यूइस्ट, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। तो 24 टाइम वर्ल्ड चैंपियन है पंकज आडवाणी, इन्होंने अपना ग्यारहवां नेशनल बिलियर्ड्स टाइटल जीता है। किसे हराया है? ध्रुव सितवाला को। कहाँ पर हुआ ये चैंपियनशिप? भोपाल में। पंकज आडवाणी के बारे में आपको जानना चाहिए, अर्जुन अवार्ड इनको मिला हुआ है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड मिला हुआ है, पद्मश्री मिला हुआ है, पद्म भूषण मिला हुआ है। इनके निकनेम है the prince of India, the golden boy, the prince of Pune. Pune Maharashtra से हैं ये, ये आप याद रखेंगे। उत्तराखंड उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option B. So Sanjay Kumar Mishra has been appointed as the acting chief justice of Uttarakhand high court. तो जस्टिस संजय कुमार मिश्रा ये एक्टिंग चीफ जस्टिस होंगे उत्तराखंड हाई कोर्ट के। आपको जानना चाहिए एक्टिंग हाई कोर्ट क्यों बने हैं, क्योंकि इससे पहले जो यहाँ के चीफ जस्टिस रहे हैं उत्तराखंड हाई कोर्ट के राघवेंद्र सिंह चौहान, इनका जो है रिटायरमेंट हो गया है। आप सभी जानते हैं हाई कोर्ट में रिटायरमेंट की एज क्या है, 62 ईयर्स। बाकी आप जानते हैं जो हाई कोर्ट के जज होते हैं उनको प्रेसिडेंट द्वारा अपॉइंट किया जाता है और शपथ दिलाते हैं उस स्टेट के गवर्नर। साथ ही आपको जानना चाहिए भारत में फिलहाल 25 हाई कोर्ट्स हैं। पेटीएम पेमेंट्स बैंक और किस अमेरिकी cross border money transfer company ने सीधे पेटीएम वॉलेट में अंतर्राष्ट्रीय प्रेषण की पेशकश करने के लिए साझेदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option C. So Paytm payments bank and American cross border money transfer company MoneyGram have entered into a partnership to offer international remittance directly to Paytm wallet. देखिए कोई व्यक्ति जो है अपने घर पैसा भेजना चाहता है, ठीक है, तो डायरेक्ट वो पेटीएम वॉलेट में भेज सकता है, उस दूसरे यूज़र के जिसको भेजना चाहता है उसके पेटीएम वॉलेट में भेज सकता है। तो ये अब कैसे हो पाएगा जब मनीग्राम और पेटीएम पेमेंट्स बैंक ये दोनों साझेदारी कर रहे हैं, पार्टनरशिप कर रहे हैं इसी चीज़ को सक्सेसफुल बनाने के लिए। आपको बता दें मनीग्राम क्या है, ये एक अमेरिकन कंपनी है, digital P to P payments company है। बाकी आपको जानना चाहिए मनीग्राम के chairman and CEO Alex Holmes हैं और हेडक्वार्टर्स है टेक्सास यूनाइटेड नेशंस, यूनाइटेड स्टेट्स में, माफ़ कीजिएगा। पेटीएम पेमेंट्स बैंक के एमडी सीईओ सतीश कुमार गुप्ता है, हेडक्वार्टर्स नोएडा यूपी में, आप सभी जानते हैं।
किस राज्य में 22 किसान संघों ने घोषणा की कि वे संयुक्त किसान मोर्चा के बैनर तले चुनाव लड़ेंगे? सही आंसर होगा option A. So in Punjab 22 farmer unions announced that they would contest elections under the banner of Sanyukt Kisan Morcha. जानेंगे इस न्यूज़ के बारे में। देखिए, पंजाब में 32 फार्मर यूनियंस हैं, उसमें से 22 ने ऐसा कहा है कि हम जो आने वाले पंजाब असेंबली इलेक्शंस हैं 2022 में जो होंगे, इसमें हम लोग जो है चुनाव लड़ेंगे और हम संयुक्त समाज मोर्चा इस बैनर तले हम इलेक्शन लड़ने वाले हैं। इनकी अगुवाई कर रहे हैं बर, बलबीर सिंह राजेवाल, जो कि भारतीय किसान यूनियन के नेता हैं। ठीक है, तो 117 असेंबली सीट्स पर ये कॉन्टेस्ट करेंगे। अच्छा, आपको ये जानना चाहिए, एग्जाम में पूछ लिया जाता है चार ऑप्शन देके कि दो हज़ार बाईस में या फिर आने वाले महीनों में किस राज्य में चुनाव नहीं होने वाले हैं। तो तीन के तो नाम दे देते हैं जिनमें होने वाले हैं, एक में दे देते हैं जिसमें नहीं होगा, है ना। तो इस तरह से पूछ लेते हैं क्वेश्चन। तो आपको याद होना चाहिए कि 2022 में कहाँ का इलेक्शन होने वाले हैं। देखिए, शुरुआत में ही इलेक्शन होंगे अब गोवा में, मणिपुर, उत्तराखंड, पंजाब और उत्तर प्रदेश में। ये डेट्स ये डेट्स चेंज हो सकती हैं। ये मैंने जो लिया है ये पूरी टेबल, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ही अपडेटेड टेबल है, चेंज भी हो सकता है इसमें ओमिक्रॉन के कारण। तो देखिए, गोवा, मणिपुर, उत्तराखंड, पंजाब, उत्तर प्रदेश यहाँ पर तो होंगे ही, और 2022 के अंत में गुजरात और हिमाचल प्रदेश में भी होंगे। तो सात राज्यों में चुनाव होने हैं, ये आप याद रखेंगे। क्वेश्चन बन जाता है यहाँ से कि किस राज्य में इलेक्शन नहीं होने हैं, तो तीन तो वे होंगे जिनमें होने हैं और एक ऐसा आपको बताना होगा जिसमें नहीं होने हैं। अब निम्नलिखित में से किसने 22 मातृभाषाओं में नव प्रवर्तनकर्ताओं उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए वर्नाक्युलर इनोवेशन प्रोग्राम लॉन्च किया है? आईआईटी दिल्ली, नीति आयोग, इन्वेस्ट इंडिया या फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। सही आंसर होगा option B. So NITI Aayog has launched vernacular innovation programme to empower innovators entrepreneurs in 22 mother tongues. देखिए, कई तरह के ऐसे एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, कुछ स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, जहाँ पर कि आप मान लीजिए आप उड़िया बोलते हैं या फिर आप बंगाली बोलते हैं, ठीक है, और आपको जो मटेरियल है वो उस भाषा में नहीं मिल पा रहा है, तो उन भाषाओं में भी वो मटेरियल मिल पाए जिससे कि आप अपने स्टार्टअप को शुरू कर सकें। क्योंकि कुछ पढ़ना तो पड़ता है ना आपने कुछ चीज़ शुरू करने के लिए, किस कई तरह के मटेरियल होते हैं जिनको पढ़कर आपको कुछ सीखने के लिए मिलता है। तो वो सभी मटेरियल जो एक स्टार्टअप को चाहिए, किसी एंटरप्रेन्योर को चाहिए, वो सभी प्रोवाइड कराएंगे इस प्रोग्राम के तहत। वर्नाक्युलर इनोवेशन प्रोग्राम किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये अटल इनोवेशन नीति आयोग के द्वारा। तो बाईस शेड्यूल्ड लैंग्वेज जो हैं इसमें ये सभी एक तरह का मटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा, एक इस तरह का इनोवेशन इकोसिस्टम प्रोवाइड कराया जाएगा। बाकी आपको जानना चाहिए नीति आयोग के vice chairman doctor Rajiv Kumar हैं, सीईओ अमिताभ कांत हैं और मिशन डायरेक्टर हैं जो अटल इनोवेशन मिशन है इसके डॉक्टर चिंतन वैष्णव। बाकी आप जानते हैं नीति आयोग के चेयरपर्सन प्राइम मिनिस्टर होते हैं।
नीति आयोग द्वारा शुरू किए गए चौथे स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार बड़े राज्यों में समग्र स्वास्थ्य प्रदर्शन के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष रैंकिंग वाले राज्य के रूप में रहा है? सही आंसर है option A. So Kerala has emerged as the top ranking state in terms of overall health performance among larger states according to the fourth health index launched by NITI Aayog. देखिए, नीति आयोग ने हाल ही में एक हेल्थ इंडेक्स लॉन्च किया है जिसका रेफरेंस ईयर रहा 2019-20, यानी इसके हिसाब से इन्होंने यहाँ पर स्टेट्स को कैटेगराइज किया है। इसमें इन्होंने टेक्निकल असिस्टेंट लिया है वर्ल्ड बैंक से और ये फोर्थ एडिशन रहा, फोर्थ हेल्थ इंडेक्स रहा है। तो इसमें केरल जो है पहले नंबर पर रहा है। अगर हम ओवरऑल हेल्थ परफॉर्मेंस की बात करें, लार्जर स्टेट्स की अगर हम बात करें तो केरल पहले नंबर पर रहा, सबसे लास्ट पर रहा है उत्तर प्रदेश और दूसरे नंबर पर यहाँ तमिलनाडु रहा, तीसरे पर रहा तेलंगाना, यानी कि Kerala followed by Tamil Nadu followed by Telangana. तो टॉप थ्री स्टेट्स ये रहे अगर हम लार्जर स्टेट्स की बात करें। और सबसे वर्स्ट परफॉर्मर क्या रहे? उत्तर प्रदेश, फिर इससे पहले बिहार, फिर उससे पहले मध्य प्रदेश। बाकी आपको जानना चाहिए यूपी भले ही वर्स्ट परफॉर्मर रहा हो ओवरऑल, लेकिन जो इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंटल गेन है एक साल में, ये इसका सबसे मैक्सिमम रहा, यानी कि एक साल के पीरियड में सबसे ज़्यादा बदलाव, सबसे ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन जिसने किया है वो केरल ने किया है, ये उत्तर प्रदेश ने किया है। मतलब सुधार इसने जो है काफ़ी अच्छा किया है, भले इसकी ओवरऑल हेल्थ परफॉर्मेंस में जो अलग अलग इंडिकेटर हैं उनमें रैंक अच्छी ना हो। अगर हम स्मॉलर स्टेट्स की बात करें तो मिजोरम यहाँ पर बेस्ट परफॉर्मर रहा है और नागालैंड रहा है लास्ट में। अगर हम यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu ये बेस्ट परफॉर्मर रहे हैं। इसके बाद रहा है चंडीगढ़, जबकि दिल्ली और जम्मू एंड कश्मीर ये काफ़ी बॉटम में रहे हैं। आपको जानना चाहिए यहाँ पर 24 इंडिकेटर्स यूज हुए हैं और तीन डोमेन्स यहाँ पर यूज़ किए गए हैं। कौन कौन से डोमेन्स हैं? Health outcomes, governance and information और तीसरा है की इनपुट्स एंड प्रोसेसेस। निम्नलिखित में से किसने आयुष्मान भारत डिजिटल के साथ एकीकृत भारत का पहला स्वास्थ्य लॉकर लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा। So Doc Prime Technologies has launched India's first health locker integrated with Ayushman Bharat digital. देखिए, एक Doc Prime health locker launch किया गया है यहाँ पर डॉक प्राइम टेक्नोलॉजीज द्वारा। आपको बता दें डॉक प्राइम टेक्नोलॉजीज ये सब्सिडरी है पीबी फिनटेक की। पीबी फिनटेक क्या है? ये पेरेंट कंपनी है पॉलिसी बाजार और पैसा बाजार की। तो Doc Prime health locker launch किया है जो कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ इंटीग्रेट हुआ हुआ है। अब इसकी सहायता से आप अपनी डिजिटल हेल्थ आईडीज जो है खुद के लिए या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए बना सकते हैं।
उपन्यास कित्सुगी के लिए फिक्शन की सर्वश्रेष्ठ पुस्तक के लिए सुशीला देवी पुरस्कार 2021 किसने जीता है? सही आंसर है option D. So Anukriti Upadhyay won the Sushila Devi Award 2021 for the best book of fiction for novel Kintsugi. देखिए यहाँ पर Sushila Devi award 2021 for the best book of fiction ये मिला है अनुकृति उपाध्याय को, इनकी रचना किंत्सुगी को। और ये जो बुक है इनकी हार्पर कॉलिंस के पब्लिकेशन हुई थी, उसके अंडर पब्लिश हुई थी। किंत्सुगी क्या है? ये एक जापानीज आर्ट है जिसमें टूटे हुए जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको गोल्ड से जो है फिर से जोड़ा जाता है। तो ये नॉवल जो है एक यंग विमेन के बारे में है। भारत संयुक्त रूप से किस देश के साथ त्रिंकोमाली तेल टैंक फार्म विकसित करेगा? सही आंसर है option C, India to jointly develop the Trincomalee oil tank farms with Sri Lanka. तो श्रीलंका के साथ ये त्रिंकोमाली ऑयल टैंक फार्म्स जो है भारत और श्रीलंका दोनों इसको डेवलप करेंगे। बाकी आपको जानना चाहिए श्रीलंका की कैपिटल, लेजिस्लेटिव कैपिटल की बात करें तो श्री जयवर्धनेपुरा कोटे है और कोलंबो है इसकी executive and judicial capital. Currency Sri Lankan rupee है। प्रेसिडेंट है गोताबाया राजपक्षे, प्राइम मिनिस्टर है महिंदा राजपक्षे राजपक्षा। उस अफ्रीकी नोबेल पुरस्कार विजेता का नाम बताइए जिनका हाल ही में दिसंबर में निधन हो गया है। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर होगा option B. So African Nobel Prize laureate Desmond Tutu died recently in December. देखिए ये आर्क बिशप डेस्मंड टूटू, तो ये नोबेल पीस प्राइज विजेता रहे हैं, इनका हाल ही में जो है निधन हो गया है। देखिए काफ़ी महान हस्ती रहे हैं। जो साउथ अफ्रीका में जो अपार्थाइड सिस्टम रहा तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाने वाले, उसके खिलाफ संघर्ष करने वालों में सबसे बड़ा नाम जो है इन्हीं का आता है, डेस्मंड टूटू का। तो देखिए अट्ठा उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ छियासी तक ये जोहानिसबर्ग के बिशप रहे। उसके बाद ये फिर 1986 से 1996 तक केप टाउन के आर्च बिशप रहे, ठीक है। और इस पोजीशन पर रहने वाले ये फर्स्ट ब्लैक अफ्रीकन थे जो इस पोजीशन पर रहे, तो जो इस तरह के बिशप रहे थे। तो देखिए अपार्थाइड सिस्टम क्या होता था। देखिए अफ्रीका में क्या होता था ना, जो, जो वाइट लोग थे, जो वाइट लोग थे वो माइनॉरिटी में थे, लेकिन अपने आप को बहुत सुपीरियर समझते थे, सत्ता उनके हाथ में थी। और मेजोरिटी में कौन होते थे? ब्लैक पीपल, है ना, जिन्हें आप नॉन वाइट पीपल बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन उनको जो है बहुत दबाया जाता था, मेजोरिटी तो थी पर उनको दबाया जाता था, उसको बोलते हैं अपार्थाइड सिस्टम। तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाई थी इन्होंने और इसी वजह से इनको जो है नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला था। आपको बता दें ये नेल्सन मंडेला और बाकी इस तरह के जो लीडर्स थे जिन्होंने साउथ अफ्रीका में जो, जो ब्लैक्स के खिलाफ जो डिस्क्रिमिनेशन होता उसके खिलाफ आवाज़ उठाई थी, तो उनमें भी ये शामिल रहे। उन्नीस सौ चौरासी में इनको नोबेल पीस प्राइज़ मिला था।
तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ये आप याद रखिए, और मैंने आपको बता भी दिया किस चीज़ से जुड़े हुए थे। अवैध सामग्री या अवैध कंटेंट को बार बार हटाने में विफल रहने के लिए किस तकनीकी कंपनी पर रिकॉर्ड 7.2 बिलियन रूबल का जुर्माना लगाया गया है? सही आंसर है option A. So Google was fined a record 7.2 billion roubles for repeatedly failing to delete illegal content. देखिए गूगल पर लगाया है 7.2 बिलियन रूबल्स का, यानी कि 98 मिलियन यूएस डॉलर का, और मेटा जिसे आप फेसबुक के नाम से जानते हैं, इसको लगाया है 1.9 बिलियन रूबल्स का जुर्माना। किसने? मॉस्को कोर्ट ने, जो रशिया में है इसने, क्योंकि यहाँ पर इलीगल कंटेंट था और इसको बार बार वार्निंग भी दी जा रही थी कि आप हटा दीजिए अपनी साइट से, पर ये लोगों ने हटाया ना, इसलिए इन पर जुर्माना लगा दिया गया। प्रतिष्ठित निबंधकार, उपन्यासकार और पटकथा लेखक अमेरिकी साहित्यकार जॉन डिडियन का सतासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। उनके 2011 के संस्मरण का शीर्षक क्या था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए होगा, American literary icon Joan Didion, a distinguished essayist, novelist and screenwriter, passed away aged 87. Um, Blue Night was the title of her 2020, uh, 2011 memoir. देखिए जानेंगे इनके बारे में, जॉन डिडियन, ठीक है। तो ये क्या थी? साहित्यकार थी, लिखा करती थी। तो इनका 87 की एज में इनका निधन हो गया है। आपको जानना चाहिए 2013 में इनको नेशनल मेडल ऑफ आर्ट्स भी दिया गया था तब के यूएस प्रेसिडेंट बराक ओबामा के द्वारा। और इन्होंने एक अपना मेमोआर भी लिखा था जिसका टाइटल था ब्लू नाइट, इसको बोलते हैं मेमोआर, ब्लू नाइट जो है इसका टाइटल था। प्रतिष्ठित यूएस जूनियर स्क्वैश ओपन किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है। So Anahata Singh won the prestigious US junior squash open. तो देखिए अनाहता सिंह ने यहाँ पर जो है इतिहास रच दिया है, इन्होंने यूएस जूनियर स्क्वैश ओपन को जीत लिया है और इस ये ओपन जीतने वाली ये फर्स्ट गर्ल बन गई है, दिल्ली से हैं ये। और आपको जानना चाहिए इन्होंने फाइनल में इजिप्ट की जयदा मरई को हराया है। किस संगठन ने अभ्यास नामक स्वदेशी high speed expendable aerial target का उड़ान परीक्षण किया है? सही आंसर है option C. So DRDO has conducted the flight test of indigenous high speed expendable aerial target called Abhyas. देखिए DRDO defence research and development organisation, इसने हीट हीट की फुल फॉर्म याद रखेंगे, high speed expendable aerial target Abhyas इसका नाम है, इसका जो है इन्होंने परीक्षण किया है। कहाँ से किया है? Integrated test range Chandipur Orissa से। और किसने बनाया है इसको? ये जो high speed expendable aerial target Abhyas, इसको किसने बनाया है? डीआरडीओ की लेबोरेटरी है एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट एडी, इसने बनाया है। और हाल ही में हमने पढ़ा था कि डीआरडीओ ने जो है प्रलय नाम की एक न्यू जनरेशन मिसाइल को भी टेस्ट किया है।
भारत और किस देश ने संयुक्त रूप से pre arrival custom data exchange पर एक पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन बी है। So India and Maldives jointly launched a pilot project on pre arrival customs data exchange. तो pre arrival cargo data exchange, इस पर एक पायलट प्रोजेक्ट जो है भारत ने जॉइंटली लॉन्च किया है, किसके साथ? मालदीव्स के साथ मिलकर। बाकी आपको जानना चाहिए मालदीव्स के प्रेसिडेंट इब्राहिम मोहम्मद सोली हैं, कैपिटल माले है, करेंसी है मालदीवियन रुपया। उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So Vikram Misri has been appointed as deputy national security adviser. तो देखिए ये चाइना में भारत के एनवॉय रह चुके हैं विक्रम मिश्री, इनको अब डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बनाया गया है। ये पंकज सारन को सक्सीड करेंगे या इनकी जगह लेंगे। लेकिन याद रखिएगा ये केवल इकलौते ही डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर नहीं है, इनके अलावा दो और हैं, राजेंद्र खन्ना और दत्ता पनसलगीकर। तो ये तीन अब डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। पहले पंकज सारन भी थे इन दोनों के साथ, लेकिन अब पंकज सारन को रिप्लेस कर रहे हैं विक्रम मिश्री। बाकी आप जानते हैं कि हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है, ये है अजीत डोभाल। और जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर होते हैं वो यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर वाली रैंक के होते हैं। तो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर को असिस्ट करते हैं डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। बाकी आपको जानना चाहिए ब्रजेश मिश्रा, ये फर्स्ट नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हमारे देश के रहे हैं। और जो ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की पोस्ट है ये 19 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को बनाई गई थी, जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी। तो ये एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं जो मैं अपनी ओर से ऐड करता हूं आपके लिए, इनको भी आप याद रखेंगे। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस शहर में ब्रह्मोस मिसाइल उत्पादन इकाई और डीआरडीओ लैब की आधारशिला रखी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So Union Defence Minister Rajnath Singh laid foundation stone of BrahMos missile production unit and DRDO lab in Lucknow. तो देखिए यूनियन डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह और इनके साथ उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, इन दोनों ने ही लखनऊ में ब्रह्मोस मिसाइल प्रोडक्शन यूनिट और डीआरडीओ लैब की आधारशिला रखी है। ब्रह्मोस से संबंधित हमने हाल ही में एक करंट अफेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट पढ़ा है कि ब्रह्मोस एरोस्पेस, इसके सीईओ बनाए गए हैं अतुल दिनकर राणे और डिप्टी सीईओ बनाए गए हैं डॉक्टर संजीव कुमार जोशी। तो दोनों ही अपॉइंटमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। अगले साल एक फरवरी से पंजाब नेशनल बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है option C. So Atul Kumar Goyal has been appointed as MD and CEO of Punjab National Bank with effect from February first next year.
देखिए, appointment committee of the cabinet, इसने अपॉइंटमेंट को एक अप्रूव किया है। क्या अपॉइंटमेंट है? जो यूको बैंक के एमडी एंड सीईओ हैं अतुल कुमार गोयल, ये अगले साल यानी कि 1 फरवरी 2022 से पंजाब नेशनल बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में कार्य करेंगे। आपको बता दें इनका कार्यकाल 31 दिसंबर 2024 तक रहने वाला है और ये मल्लिकार्जुन राव को रिप्लेस करेंगे। आप सभी जानते हैं पीएनबी के एमडी एंड सीईओ फिलहाल कौन है? यह है मल्लिकार्जुन राव, इनको रिप्लेस करेंगे। यूको बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर है option D. So Soma Shankara Prasad has been appointed as MD and CEO of UCO Bank. तो देखिए फिर से appointment committee of the cabinet, इसने सोमा शंकर प्रसाद जो कि फिलहाल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, इनको जो है यूको बैंक का managing director and chief executive officer नियुक्त किया है। आपको जानना चाहिए इनका कार्यकाल 31 मई 2023 तक रहने वाला है। यूको बैंक की अगर हम बात करें तो टैगलाइन है honours your trust, headquarters Kolkata West Bengal में है। Centre for economics and business research यानी कि सीईबीआर ने अनुमान लगाया है कि भारत किस वर्ष में तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर है option C. The Centre for Economics and Business Research has predicted that India will become the third largest economy in 2031। देखिए ये चार्ट देखिए आप यहाँ से, चाइना की अगर हम बात करें 2021 में ये सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, 2022 में भी सेकंड रहेगी, 26 में भी सेकंड, और 2031 में ये लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी, 2036 में भी लार्जेस्ट रहने वाली है। यूएस की बात करें फिलहाल फर्स्ट पोजीशन पर है, 2031 में ये रिपोर्ट ये कि दूसरे पोजीशन पर आ जाएगी। भारत जो फिलहाल सातवें पोजीशन पर है ये छठे पोजीशन पर आ जाएगी 2022 में, 26 में आ जाएगी पांचवें पोजीशन पर, और 2031 में ये थर्ड पोजीशन पर आ जाएगी। ठीक है, तो याद रखेंगे आप इसके बारे में। तो Centre for Economics and Business Research की ये रिपोर्ट है, ये कहती है 2031 तक भारत थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में Luhri stage one hydro power project और धोला सिद्ध हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर होगा option D. So prime minister Narendra Modi inaugurated Luhri stage one hydro power project and Dhaulasidh hydro power project in Himachal Pradesh. देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश में 11,000 करोड़ के हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स की आधारशिला रखी है और कुछ को इनोग्रेट भी किया है। इनमें से जो मुख्य हैं वो Luhri stage one hydro power project है, 210 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है। धौलासिद्ध हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट ये 66 मेगावाट का प्रोजेक्ट है, 66 मेगावाट का प्रोजेक्ट है। इसके अलावा रेणुकाजी डैम प्रोजेक्ट, इसकी भी आधारशिला यहाँ पर रखी गई है, 40 मेगावाट का है और इसमें 6 राज्यों ने जो है अपनी जो है कंट्रीब्यूशन दिया है, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड एंड दिल्ली।
रेणुका जी लेक याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है, तो यहीं पर ये रेणुका जी डैम बनाया जा रहा है। साथ ही इन्होंने सवराकुद्दू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो कि 111 मेगावाट का है, इसको भी इनोग्रेट किया है। तो चार आपके पास हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हैं, चारों हिमाचल प्रदेश में इन्होंने इनोग्रेट किया है या फिर उनकी फाउंडेशन स्टोन रखा है, याद रखेंगे। राज्यसभा राज्यसभा सांसद महेंद्र प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया, वह किस पार्टी से थे? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर है option A. Rajya Sabha MP Mahendra Prasad passed away recently, he belong to Janata Dal United, JDU. देखेंगे इनके बारे में तो जनता दल यूनाइटेड के राज्यसभा एमपी महेंद्र प्रसाद इक्यासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। आपको जानना चाहिए ये रिचेस्ट इंडियन एमपी रहे हैं और इनकी दो फार्मास्यूटिकल कंपनीज भी रही, एक है एरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स एंड दूसरी है मैप्रा लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड। आपको बता दें सात बार ये जो है राज्यसभा एमपी थे बिहार से और एक बार ये लोकसभा भी चुने गए हैं, लोकसभा के लिए भी चुने गए हैं। द क्रिसमस पिग नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर है option A. So J K Rowling is the author of the book titled the Christmas Pig. निम्नलिखित में से किसने भारत में बैंकिंग की प्रवृत्ति और प्रगति 2020-21 पर एक रिपोर्ट लॉन्च की है? ऑप्शन है आपके पास State Bank of India, Reserve Bank of India, New Development Bank या फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक। सही आंसर है option B. So Reserve Bank of India has launched a report on trend and progress of banking in India 2020-21। तो जानेंगे इस बारे में। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक रिपोर्ट लॉन्च की है जिसका टाइटल है trend and progress of banking in India 2021-22। तो इसमें बताया गया है 2020 माफ़ कीजिएगा 2021-22 में जो कोऑपरेटिव बैंक्स हैं या जो एन बी एफ सीज हैं इन्होंने किस तरह से जो है परफॉर्मेंस की है। तो जानेंगे इनके बारे में। देखिए इन्होंने कहा है कि सितंबर 2021 तक जो डिपॉजिट है वो 10.1% से ग्रो किया है। Capital to risk weighted assets ratio ये जो है सितंबर के एंड तक 16.6% रहा है और gross non performing assets G N P A ratio ये सितंबर ये सितंबर 2021 के एंड तक 6.9% रहा है। रिटर्न ऑन एसेट्स ये जो है आपका, ये इन्होंने कहा कि मार्च 2021 के एंड तक 0.7% रहा है, जबकि मार्च 2020 के एंड तक ये 0.2% रहा था। साथ ही इन्होंने ये बोला है कि जो फ्रॉड्स होते हैं ना, तो कितने रुपए के फ्रॉड्स हुए हैं फिस्कल ईयर ट्वेंटी फिस्कल ईयर 21 में, तो ये 1,38,422 करोड़ रुपए के फ्रॉड्स जो है अलग अलग बैंकिंग ऑपरेशंस में दर्ज किए गए हैं, जबकि यही फ्रॉड्स पिछले साल 1,85,468 करोड़ रुपए के थे। साथ ही number of cases of fraud की अगर बात करें, कितने फ्रॉड हुए हैं, केसेस कितने आए हैं, तो तिहत्तर सौ तिरसठ, seven thousand three hundred sixty three केसेस जो है फिस्कल ईयर 21 में रिपोर्ट किए गए, जबकि फिस्कल ईयर 20 में 8,703 केसेस रिपोर्ट किए गए थे। वित्त उद्योग विकास परिषद के सह अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है यहाँ पर option C. So Kamlesh Gandhi has been appointed as co chairman of the Finance Industry Development Council FIDC। तो देखिए Finance Industry Development Council which is a representative body of asset and loan financing NBFCs, इसने जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में फ्रेश अपॉइंटमेंट्स किए हैं, जानेंगे इनके बारे में। देखिए कमलेश गांधी जो है ये ये सीएमडी है मास फाइनेंशियल सर्विसेज के, तो इनको को चेयरमैन बनाया गया है एफआईडीसी में। को चेयरमैन मतलब कोई और भी एक चेयरमैन होगा, तो दूसरे कौन है? उमेश रेवांकर। ये कौन है? ये सीईओ और एमडी है श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस ग्रुप के। बाकी आपको जानना चाहिए एफआईडीसी की स्थापना साल 2004 में हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। किस देश ने इनमारसेट सिक्स एफ वन संचार उपग्रह को कक्षा में लॉन्च किया है? जापान, चाइना, रशिया फिर साउथ कोरिया। सही आंसर है option A. So Japan launched Inmarsat six F one communication satellite into orbit. ठीक है, और आपको बता दें जापान ने अपने ये एच टू ए रॉकेट इससे लॉन्च किया है इसको, इस सैटेलाइट को। कहाँ से? तनेगोशिमा स्पेस सेंटर से। आपको जानना चाहिए इनमारसेट के सीईओ राजीव सूरी हैं और इसका हेडक्वार्टर्स लंदन यूनाइटेड किंगडम में। ये कंपनी है, ठीक है, इनमारसेट ये कंपनी है। ये सैटेलाइट का नाम Inmarsat six F one satellite. Global Environment and Climate Action Citizen Award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा। So Viral Desai has been honoured with the Global Environment and Climate Action Citizen Award 2021। जानेंगे इनके बारे में। देखिए Global Environment Climate Action Citizen Award ये दिए गए हैं दुबई में। तो यहाँ पर जो है सूरत के विरल देसाई, इनको जो है यहाँ पर सम्मानित किया गया है। आपको जानना चाहिए ये अवार्ड जो है 28 प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज़ को मिला है 11 कंट्रीज से, लेकिन ये पहले भारतीय हैं जिन्हें क्लाइमेट एक्शन की कैटेगरी में यहाँ पर अवार्ड दिया गया है। तो ये बात आप याद रखेंगे। सिडबी ने एमएसएमई पारिस्थितिकी तंत्र को विकसित करने के लिए किस राज्य के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। SIDBI has SIDBI has signed a memorandum of understanding with West Bengal to develop the MSME ecosystem. देखिए सिडबी की फॉर्म आप जानते हैं, Small Industry Development Bank of India. तो इसने यहाँ पर एक एमओयू साइन किया है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के साथ, जिसके तहत ये एमएसएमईज को जो है बढ़ावा देंगे, उनको डेवलप करने में सहायता करेंगे। बाकी आपको जानना चाहिए सिडबी की स्थापना 2 अप्रैल 1990 में हुई थी, हेडक्वार्टर्स लखनऊ उत्तर प्रदेश में है और इसके चेयरमैन एंड एमडी हैं शिवा सुब्रमण्यम रमन।
उस भारतीय स्कीयर का नाम बताइए जिसने मोंटेनेग्रो में एफआईएस अल्पाइन स्कीइंग प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता है। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी होगा। So Indian skier Aanchal Thakur has bagged bronze medal at the FIS alpine alpine skiing competition in Montenegro. देखो जो ये आपने देखा हो ना, बर्फ में चलते रहते हैं वो, है ना, उसको बोलते हैं स्कीइंग। ये जो आप दो ब्लेड देखते हैं पैरों के नीचे जो दो ब्लेड्स लगाते हैं ना, विंग टाइप के आप इनको कह सकते हैं, उनको स्की बोलते हैं, स्कीज। पूरा एक पैर होता है ना, एक इधर और इधर पैरों में, तो उसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर। देखिए प्रतियोगिता कहाँ पर हुई है, ये मोंटेनेग्रो में हुई है, F I S alpine skiing competition. तो यहाँ पर जो भारत की स्कीयर स्कीयर है आंचल ठाकुर, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल यहाँ पर जीता है, यानी कि थर्ड पोजीशन पर रही है। आपको बता दें ये फर्स्ट इंडियन स्की एथलीट है जिन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर दो मेडल जीते हैं। एक तो मेडल यही हो गया ब्रॉन्ज मेडल जो इन्होंने यहाँ पर जीता है, इसके अलावा इन्होंने 2018 में एफ आई एस अल्पाइन बत्तीस सौ कप जो टर्की में हुआ था यहाँ पर भी मेडल जीता था, ब्रॉन्ज मेडल। तो पूछा जा सकता है आंचल ठाकुर किस स्पोर्ट से संबंधित है। रेटिंग एजेंसी आईसीआरए ने वित्त वर्ष 2022 और वित्त वर्ष 2023 के लिए भारत की विकास दर कितने प्रतिशत आंकी है? सही आंसर है option D. Rating agency ICRA has pegged India's growth rate for fiscal year 2022 and fiscal year 2023 at 9%। ठीक है, तो 9% इन्होंने बोला है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट के कारण जो है थोड़ी अनसर्टेनिटी यहाँ पर बनी रहेगी और फिस्कल ईयर 2022 और 2023 में 9% से इंडिया ग्रो करेगा। साथ ही इन्होंने बोला है पेंडेमिक के कारण जो भारत का नेट जीडीपी लॉस हुआ है 2021 से 2023 तक होने वाला है, ये 39.3 ट्रिलियन रुपीस रहेगा। राज्य मंत्री इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी, कौशल विकास और उद्यमिता राजीव चंद्रशेखर ने किस राज्य में सात नए इंटरनेट एक्सचेंजों का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर है option D. Minister of State Electronics and Information Technology, Skill Development and Entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar inaugurated the seven new internet exchanges in Uttar Pradesh. देखिए आप सभी जानते हैं राजीव चंद्रशेखर कई बार आते हैं हमारे क्वेश्चन में, ठीक है, तो इन्होंने सात नए इंटरनेट एक्सचेंजेस का उद्घाटन किया है उत्तर प्रदेश में। किसके एक्सचेंज हैं? निक्सी के, एन आई एक्स आई, इसके इसके एक्सचेंजेस हैं जिनको उत्तर प्रदेश में लॉन्च या इनोग्रेट किया गया है। कहाँ कहाँ पर हैं ये सात निक्सी के एक्सचेंजेस? आगरा, लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर एंड मेरठ में। तो उत्तर प्रदेश में ब्रॉडबैंड सर्विसेज और इंटरनेट की जो क्वालिटी है इससे काफ़ी इंप्रूव और इन्हेंस हो पाएगी। बाकी आपको जानना चाहिए निक्सी के बारे में, तो National Internet Exchange of India, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 8 के तहत इनकॉर्पोरेट की गई है। इसके आठ नेटवर्क ऑपरेशन सेंटर हैं चेन्नई, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, बेंगलुरु, हैदराबाद, गुवाहाटी एंड अहमदाबाद में, और इसके सीईओ हैं अनिल कुमार जैन।
500 टन खाद्य सहायता के साथ किस भारतीय नौसैनिक जहाज ने पोर्ट ऑफ मापुटो मोजाम्बिक में प्रवेश किया है? सही आंसर है option B. So Indian naval ship INS Kesari has entered port of Maputo Mozambique with 500 tons of food aid. तो देखिए जानेंगे इसके बारे में। देखिए आप सभी जानते हैं भारत जो है, जो भारत के करीबी कंट्रीज़ हैं, चाहे वो अफ्रीका में हो चाहे वो एशिया में ही हो, है ना, तो उनको security and growth for all in the region, SAGAR, ये सागर के फुल फॉर्म में पूछी जाती है एग्जाम में। तो सागर अपने इस स्कीम के तहत, अपने इस मिशन के तहत इनकी सहायता कर रहा है, पेंडेमिक के कारण इनकी सहायता कर रही है, अलग अलग फूड सामग्री यहाँ पर भिजवा रहे हैं। तो इसी के तहत आईएनएस केसरी को भी भेजा गया है मोजाम्बिक के पोर्ट ऑफ मैपुटो में। तो ये यहाँ पर जो है 500 टन्स ऑफ फूड लेकर गया है। HDFC life insurance company ने किस बैंक के साथ बैंक अश्योरेंस टाई अप की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर है ऑप्शन डी। माफ़ कीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर ये ये जो है बैंक आनी चाहिए थी यहाँ पर, ये कल का क्वेश्चन था ना, तो उसके ऊपर मैं ओवरलैप करता हूँ जब पीपीटी बनाता हूँ, तो यहाँ पर ये साउथ इंडियन बैंक तो ये आपका सही है, लेकिन ये वाले बैंक थोड़ा यहाँ पर भी कोई ना कोई आप बैंक एज्यूम कर सकते हैं, तो आंसर इसका डी होगा, साउथ इंडियन बैंक। ये जबकि मैंने पूरी पीपीटी चेक करता हूँ तब भी तब तो इस पर नज़र नहीं जाती, जब ये रिकॉर्ड करता हूँ तब जाती है। तो याद रखिएगा ये कुछ नहीं है, ये साउथ इंडियन बैंक है, पीडीएफ में मैं इसको सही कर दूंगा। देखिए HDFC life insurance company announced a bank assurance tie up with South Indian Bank. देखिए HDFC life insurance company ने यहाँ पर बैंक अश्योरेंस टाई अप किया है साउथ इंडियन बैंक के साथ। बैंक अश्योरेंस मैंने आपको पहले ही बताया था, बैंक अश्योरेंस पैक्ट में क्या होता है, एक जो इंश्योरेंस कंपनी है वो किसी बैंक के साथ टाई अप करती है, तो जो इंश्योरेंस कंपनी है उसकी जो प्रोडक्ट्स हैं, जो पॉलिसी है, वो जो बैंक होता है फिर वो बैंक अपने कस्टमर्स को उन पॉलिसी प्रोडक्ट्स को ऑफर करता है। बाकी आपको जानना चाहिए साउथ इंडियन बैंक के MD and CEO Murali Ramakrishnan है, हेडक्वार्टर्स त्रिशूर केरल में है और टैगलाइन है एक्सपीरियंस नेक्स्ट जनरेशन बैंकिंग। बाकी मैंने आपको बता दिया वहाँ पर जो है साउथ इंडियन बैंक सही आंसर है, वो आपको ऑप्शन में दिया ही हुआ है और पीडीएफ में हम इसको करेक्ट कर देंगे। 2015 में ब्रिक्स, ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका द्वारा स्थापित न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी ने किस देश को एक नए सदस्य के रूप में स्वीकार किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए होगा। The New Development Bank established by BRICS in 2015 has admitted Egypt as a new member. जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में, इंपॉर्टेंट रहेगा आप सभी के लिए। देखिए न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे ब्रिक्स बैंक भी बोलते हैं, इसके बारे में आप जानते हैं, इसको Brazil, Russia, India, China and South Africa यानी कि जो ब्रिक्स कंट्री इन्होंने साल 2015 में इस्टेब्लिश किया था। तो इजिप्ट को एज अ न्यू मेंबर इन्होंने एडमिट किया है।
आपको बता दें इससे पहले इसी साल सितंबर 2021 में बांग्लादेश और संयुक्त अरब अमीरात और उरुग्वे ये भी न्यू डेवलपमेंट बैंक को ज्वाइन कर चुके हैं। तो अब इस तरह से मेंबरशिप हो गई है जो ब्रिक्स बैंक है या न्यू डेवलपमेंट बैंक है, Egypt, Brazil, Russia, India, China, South Africa, Bangladesh, UAE and Uruguay. बाकी आपको जानना चाहिए न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका ने सिक्स्थ ब्रिक्स समिट जो कि फोर्टालेजा ब्राज़ील में हुई थी 2014 में, तो यहाँ पर इसकी स्थापना की गई थी। और आपको जानना चाहिए इसकी जो ऑथराइज्ड कैपिटल है 100 बिलियन यूएस डॉलर की है और इंफ्रास्ट्रक्चर और सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए ये लोन प्रोवाइड कराता है। केवल अपनी ही मेंबरशिप को नहीं, बाकी यूनाइटेड नेशंस के जो मेंबर हैं वो भी इसकी जो है ये सहायता ले सकते हैं। आपको जानना चाहिए इसका बैंक का हेडक्वार्टर्स शंघाई चाइना में है। प्रेसिडेंट है मार्कोस प्रेडो ट्रोएजो। और अच्छा ये जानिए कि 2014 में तो इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी, लेकिन इसने जो अपना ऑपरेशन स्टार्ट किया था ये जुलाई 21 2015 में किया था। इसलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं 2014 लिखा है स्टैब्लिश, और यहाँ पर जो 2015 लिखा है इसका मतलब जो इसने अपना ऑपरेशन स्टार्ट किया था, काम करना शुरू किया था, जब ये लागू हुआ 2015 से लागू हुआ था। आगे बढ़ते हैं। किस बीमा कंपनी ने डिजी जोन का उद्घाटन किया जहां ग्राहक ऑनलाइन पॉलिसी खरीद सकते हैं, प्रीमियम का भुगतान कर सकते हैं और अन्य सेवाओं का भी लाभ उठा सकते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है। So Life Insurance Corporation of India inaugurated DigiZone where customers can buy policies online, pay premium and avail other services as well. जानेंगे इस न्यूज़ को तो देखिए, मुंबई में Life Insurance Corporation of India ने डिजी जोन को इनॉग्रेट किया है। तो डिजिटल फील्ड में और अपना जो है अपने, अपने आप को थोड़ा और विस्तार देना चाहती है लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। तो यहाँ पर जो है जैसे एटीएम टाइप स्ट्रक्चर होते हैं ना, उनको स्टेब्लिश कर दिया जाएगा और उनकी मदद से पॉलिसीज़ ऑनलाइन बाय कर सकते हैं, प्रीमियम पे कर सकते हैं और भी अदर सर्विसेज जो एल आई से संबंधित हैं उनको आप अवेल कर सकते हैं। और हाल ही में हमने पढ़ा था कि एल आई सी को आर बी आई से अप्रूवल मिल गया है कि ये इंडसइंड बैंक में अपना जो स्टेक है ये 9.99% तक हाइक कर सकता है। और सेम अप्रूवल इसको कोटक महिंद्रा बैंक के लिए मिला, यहाँ पर भी 9.99% अपने स्टेक ये हाइक कर सकता है। आगे बढ़ते हैं। हैदराबाद स्थित बायोलॉजिकल ई द्वारा निर्मित कौन सी नई कोविड नाइन्टीन एंटीवायरल दवा केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आपातकालीन उपयोग प्राधिकरण के लिए अनुमोदित तीन नई दवाइयों में से एक है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर है ऑप्शन सी, सो कोर्बीवैक्स।
Is the new COVID nineteen antiviral drug produced by Hyderabad based Biological E. It is among three new drugs approved for emergency use authorization by the Union Health Ministry. तो क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन में कहा गया है कि हाल ही में तीन नई जो कोविड नाइन्टीन की जो एंटीवायरल ड्रग है इनको अप्रूव किया गया है, है ना। तो इन तीन में से कौन सी एक हैदराबाद स्थित बायोलॉजिकल ई द्वारा निर्मित की गई है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। सही आंसर ऑप्शन सी है कॉर्बीवैक्स। जानेंगे तीनों के बारे में। देखिए, सेंट्रल ड्रग अथॉरिटी ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा बनाई गई कोवोवैक्स, बायोलॉजिकल ई द्वारा बनाई गई कॉर्बीवैक्स और एक एंटी कोविड पिल है मोलनुपिरावीर, तो इन तीनों को जो है अप्रूव कर दिया है। आपको जानना चाहिए अब तक भारत में सिक्स कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स जो है अप्रूव हो चुकी हैं। एक तो वही है सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड, दूसरी है भारत बायोटेक की कोवैक्सीन, तीसरी है जायडस कैडिला की जायकोव डी, चौथी है रशिया की स्पुतनिक और पांचवी है यूएस मेड मॉडर्ना और छठी है जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन। बाकी आपको जानना चाहिए जो ये कॉर्बीवैक्स है ये इंडिया की first indigenously developed RBD protein sub unit vaccine है और किसने बनाया है? Hyderabad based firm Biological E ने। बाकी आपको जानना चाहिए जो मोलनुपिरावीर है ये एक एंटीवायरल ड्रग है जिसको कि अब तेरह कंपनीज जो है बना रही हैं और काफ़ी इमरजेंसी सिचुएशन में इसको यूज़ किया जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में मेट्रो रेल के नए नौ किलोमीटर खंड का उद्घाटन किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है। Prime Minister Narendra Modi inaugurated the new nine kilometre stretch of the metro rail in Kanpur. तो देखिए यहाँ पर कानपुर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का एक कंप्लीट सेक्शन इनॉग्रेट किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो ये सेक्शन है नाइन किलोमीटर लॉन्ग सेक्शन है कानपुर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का, जो कि आईआईटी कानपुर से मोती झील तक के बीच में है। तो इसको इनॉग्रेट किया है। आपको बता दें जो कानपुर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट है ये टोटल थर्टी टू किलोमीटर इसकी लेंथ है, ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए इसकी कॉस्ट है जो इसके निर्माण में कॉस्ट लगी है। ग्यारहवीं जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप किस राज्य की टीम ने जीती है? सही आंसर ऑप्शन डी है। So Uttar Pradesh state team won the eleventh junior national men's hockey championship. तो देखिए eleventh junior national men's hockey championship ये कोविलपत्ती तमिलनाडु में हुआ है, कोविलपत्ती तमिलनाडु में, और इन्होंने यहाँ पर चंडीगढ़ को तीन एक से हरा दिया है फाइनल में। तो eleventh junior national men's hockey championship जीती है उत्तर प्रदेश ने। और हाल ही में हमने ये पढ़ा था कि जो eleventh hockey India junior women national championship दो हज़ार इक्कीस हुई है सिमडेगा झारखंड में, इसको जीता है हरियाणा ने।
Shyama Prasad Mukherjee rurban mission के कार्यान्वयन में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है, केरल, हरियाणा, तेलंगाना या फिर आंध्र प्रदेश। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Telangana stood first in the implementation of the Shyama Prasad Mukherjee rurban mission, जिस पे आप, जिसको आप एस पी एम आर एम भी बोलते हैं। फुल फॉर्म पूछी जा सकती है कि S P M R M की फुल फॉर्म क्या है, या फिर किसी एक लेटर की आपसे पूछा जा सकता है, है ना। तो इस तरह से पूछ लेते हैं क्वेश्चन में, तो ये भी आप याद रखेंगे एस पी एम आर एम का मतलब क्या है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रुर्बन मिशन। तो देखिए Shyama Prasad Mukherjee rurban mission S P M R M, इसको इसके इम्प्लीमेंटेशन में तेलंगाना पहले पोजीशन पर है। तो चार साल पहले ये स्कीम लॉन्च की गई थी, जिसका मकसद ये था कि local economic development, basic services को बढ़ाना और जो वेल प्लान्ड क्लस्टर्स हैं उनको क्रिएट करना। तमिलनाडु इसमें सेकंड पोजीशन पर है और गुजरात थर्ड पोजीशन पर है। और यदि हम क्लस्टर्स की बात करें तो दो सौ पचानवे क्लस्टर्स में कौन टॉप थ्री रहे हैं, तो पहला रहा है Jukkal cluster of Kamareddy in Tamil Nadu, माफ़ कीजिएगा, पहला क्लस्टर रहा है रियाकाल क्लस्टर ऑफ संगारेड्डी, फिर उसके बाद दूसरी पोजीशन पर है जुक्कल क्लस्टर ऑफ कामारेड्डी, ये दोनों तेलंगाना, और फिर तीसरे पोजीशन पर है Aibawk cluster of Aizawl in Mizoram. यहाँ से आप देख सकते हैं अगर आप इनको समराइज करें, ठीक है, तो ये देखिए तेलंगाना, तमिलनाडु और गुजरात अगर हम स्टेट्स की बात करें, और ये टॉप क्लस्टर्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस देश ने भारत से अंडे और अन्य पोल्ट्री उत्पादों के आयात पर प्रतिबंध हटा दिया है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So UAE has lifted a ban on import of eggs and other poultry products from India. देखिए यूनाइटेड अरब यूनाइटेड अरब अमीरात यूएई, इसने भारत से जो है इंपोर्ट एग्स और पोल्ट्री प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करने से बैन हटा दिया है, यानी कि अब ये जो है भारत से ले सकेगा। आपको बता दें तकरीबन पाँच साल पहले इसने बैन लगा दिया था, क्योंकि इसकी कुछ शिकायत थी कि भारत जो है सही मानकों का उपयोग नहीं कर रहा है इसको एक्सपोर्ट करने में, भारत की ओर से जो एक्सपोर्ट हो रहा है। तो अब भारत ने कहा है कि हम इसमें जो है ध्यान देंगे और अब आपको फिर से ये शुरू करना चाहिए, हमको ये व्यापार शुरू करना चाहिए। तो अब यूएई ने बैन हटा दिया है। बाकी आपको जानना चाहिए यूएई की कैपिटल अबू धाबी है, ना कि दुबई है। करेंसी यूएई दिरहम है, जिसे आप एईडी से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ के प्रेसिडेंट खलीफा बिन जायद अल नाहयान है और प्राइम मिनिस्टर है मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम। बलदेव प्रकाश ने किस बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में कार्यभार संभाला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। So Baldev Prakash has taken charge as the managing director and CEO of Jammu and Kashmir Bank.
तो देखिए इनकी अपॉइंटमेंट तो पहले ही हो गई थी, मतलब आरबीआई ने पहले ही अप्रूव कर दिया था। तो अब जो है जम्मू एंड कश्मीर बैंक का जो बोर्ड ऑफ जो बोर्ड है इसका, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का जो, या फिर आप कह सकते हैं बोर्ड है जो, तो उन्होंने भी अप्रूव कर दिया है कि बलदेव प्रकाश जो है हमारे मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ होंगे। तो नवंबर 2021 से इन्होंने अपना कार्यभार संभाल लिया है। और इनसे पहले आर के छिब्बर थे इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर, जो कि अब इसी बैंक में एडिशनल डायरेक्टर के रूप में कार्य करेंगे। बाकी आपको जानना चाहिए जम्मू एंड कश्मीर बैंक का हेडक्वार्टर श्रीनगर में है और टैगलाइन है serving to empower. MAS financial services ने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों को ऋण देने के लिए किस बैंक के साथ एक रणनीतिक सह उधार साझेदारी में प्रवेश किया है? Bank of India, State Bank of India, Union Bank of India, फिर बैंक ऑफ महाराष्ट्र। सही आंसर होगा option D. So MAS Financial Services has entered into a strategic co-lending partnership with Bank of Maharashtra for lending to micro, small and medium enterprises. तो देखिए को-लेंडिंग पार्टनरशिप के बारे में हम कई बार पढ़ते आ रहे हैं और इसका मतलब भी हम अब अच्छे से समझते हैं जो डेली हमारे वीडियोस देखते हैं। तो यहाँ पे MAS फाइनेंशियल सर्विसेज जो कि एनबीएफसी है, इसने बैंक ऑफ महाराष्ट्र के साथ को-लेंडिंग पार्टनरशिप की है। किसके लिए? Micro, small and medium enterprises को लोन देने के लिए। बाकी आप जानते हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र का हेडक्वार्टर्स पुणे में है, M D and C O A S Rajiv हैं। टैगलाइन है one family one bank. Ariane five rocket द्वारा अंतरिक्ष में भेजा गया जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप उनतीस दिनों की यात्रा के बाद अंतरिक्ष में किस विशिष्ट बिंदु पर उतरने के लिए तैयार है? देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन आपके लिए फ्रेम किया है। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है। The James Webb Space Telescope sent into space by the Ariane five rocket is set to land at Lagrange point two in space after a 29 day journey. जानेंगे इसके बारे में। देखिए जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के बारे में हमने पढ़ा था कि इसको जो है स्पेस में भेज दिया गया है एरियन फाइव रॉकेट की सहायता से। अब ये उनतीस दिन की जर्नी के बाद एक विशिष्ट पॉइंट पर उतरेगा, एक स्पेसिफिक पॉइंट पर जो है ये लैंड करेगा या फिर रेस्ट करेगा। इसका नाम है लैग्रेंजे पॉइंट टू, एल टू से जिसे डिनोट करते हैं। देखिए लैग्रांजे पॉइंट क्या होते हैं, मान लीजिए सूरज से यदि सूरज के केंद्र से यदि आप पृथ्वी के केंद्र पर एक सरल रेखा खींचिए, एक स्ट्रेट लाइन अगर आप खींचते हैं, तो वहाँ पर आपको कुछ ऐसे बिंदु मिलेंगे जहाँ पर सूर्य और पृथ्वी दोनों के गुरुत्वाकर्षण जो है बराबर होते हैं, समान होते हैं। तो ऐसे बिंदु जो आपको मिलते हैं ना, वहाँ पर अगर आप कोई सैटेलाइट, यदि कोई वहाँ पर सैटेलाइट पहुँचती है उन बिंदुओं पर, तो वो स्थिर रहती है।
तो इसलिए अब ये वहाँ पर स्थिर रहेगी लैग्रांजे टू पॉइंट पर। तो इस तरह के पांच पॉइंट हैं, एल फाइव तक हैं। यहाँ पर भी आप पढ़ सकते हैं। देखिए Lagrange point are position in space where the gravitational forces of a two body system like the sun and earth produce enhanced regions of attraction and repulsion. This can be used by spacecraft to reduce fuel consumption needed to remain in position. अब देखिए जब दोनों की तरफ से गुरुत्वाकर्षण जो है बराबर लग रहे हैं, पृथ्वी और सूर्य के दोनों के गुरुत्वाकर्षण समान है उन बिंदुओं पर, तो फ्यूल कंजप्शन भी यहाँ पर कम होता है और स्थिर रहता है। सबसे बड़ी बात यह है। साथ ही आपको बता दें लैग्रांजे पॉइंट ये जो है Italian French mathematician Joseph Louis Lagrange, इनके सम्मान में इन बिंदुओं को इनाम दिया गया है। आईटीसी लिमिटेड ने किस राज्य में अपना पहला ऑफ साइट सौर संयंत्र चालू किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है। ITC limited has commissioned its first off site solar plant in Tamil Nadu. तो छिहत्तर करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट से सेटअप किया जाएगा। तमिलनाडु से जो है चार सौ पचास किलोमीटर दूर 14.9 मेगावाट का प्लांट बनेगा ये डिंडीगुल में। डिंडीगुल याद रहे ना आपको, डिंडीगुल कई बार एग्जाम में पूछा जाता है किस चीज़ के लिए फेमस है, तो ये अपने लॉक्स के लिए फेमस है। लॉक्स यानी कि ताले, ठीक है, जीआई टैग भी मिला हुआ है यहाँ के तालों को, डिंडीगुल लॉक्स, तो याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पर दूरसंचार ऑपरेटर भारती एयरटेल और किस कंपनी ने रोबोटिक्स का उपयोग करके 5G आधारित रिमोट वर्किंग तकनीक बनाने के लिए हाथ मिलाया है? सही आंसर ऑप्शन ए है। Telecom operator Bharti Airtel and TCS have joined hands to build a 5G based remote working technology using robotics. तो देखिए टेलीकॉम ऑपरेटर भारती एयरटेल और IT major Tata consultancy services, इन दोनों ने ही हाथ मिलाया है। किस लिए? ये 5G based remote working technology को बिल्ड करेंगे। किसकी सहायता? रोबोटिक्स की सहायता से। आपको बता दें फिलहाल दोनों ही कंपनीज जो हैं 5G trial कर रही हैं। एयरटेल की जो 5G लैब है मानेसर हरियाणा में। साथ ही आपको जानना चाहिए जून में भी एयरटेल और टीसीएस ने एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की घोषणा की थी, जिसके तहत टाटा ग्रुप जो है ओ रैन, ओ रैन का मतलब है ओपन रेडियो एक्सेस नेटवर्क, इसको जो है डेवलप कर रहा है। तो 5G रोल आउट में इसकी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी। फुल फॉर्म याद रखेंगे, open radio access network. IT राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने किस शहर में पांचवें सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन किया है? सही आंसर है option A. So minister of state for IT Rajeev Chandrasekhar inaugurated the fifth software technology park in Meerut. तो मेरठ उत्तर प्रदेश में फिफ्थ सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क की स्थापना की गई है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो ये चंद्रशेखर हैं, इन्होंने यहाँ पर नाइन्थ क्लास स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप की भी घोषणा की है। किसके लिए? जो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉल्यूशन बनाएगा, किस चीज़ के लिए? मिट्टी को जानो फसल पहचानो, इस थीम पर।
इनोवेशन अचीवमेंट्स 2021 पर संस्थानों की अटल रैंकिंग में कौन सा संस्थान शीर्ष पर है? सही आंसर ऑप्शन बी है। So IIT Madras top the Atal ranking of institutions on innovation achievements ARIIA 2021। जानेंगे इसके बारे में। देखिए यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की इनोवेशन सेल ने Atal ranking of institutions on innovation achievements 2021 इसको रिलीज किया है। तो इसमें जो इंस्टीट्यूट्स जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनको जो है रैंकिंग दी गई है, जो मुख्य रूप से दो कैटेगरी बनाई गई है, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल। और भी हैं इसमें टेक, लेकिन मेजर जो है ये टेक्निकल और नॉन टेक्निकल कैटेगरीज। तो देखिए टेक्निकल कैटेगरी में Indian Institute of Technology Madras यानी कि आईआईटी मद्रास फर्स्ट पोजीशन पर, यानी इसको मोस्ट इनोवेटिव एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बताया गया है। तीसरी दफ़ा ऐसा है जब आईआईटी मद्रास ने फर्स्ट पोजीशन प्राप्त की है। आईआईटी बॉम्बे सेकंड पोजीशन पर है, आईआईटी दिल्ली थर्ड पोजीशन पर है। साथ ही आपको जानना चाहिए, देखिए अब थोड़ी कैटेगरी और है इसमें, government and government aided universities में पहली रैंक है पंजाब यूनिवर्सिटी की। ये स्पेलिंग यही है फ्रेंड्स इसकी ना, इस यूनिवर्सिटी की ऐसी ही आती है, ठीक है, तो स्पेलिंग रॉन्ग नहीं है, यही है इसकी spelling, P N G A B, Punjab university. Government and government aided college institutes में फर्स्ट रैंक है college of engineering Pune. Private और सेल्फ फाइनेंस्ड यूनिवर्सिटीज़ में फर्स्ट रैंक है Kalinga institute of industrial technology Khordha. Private और सेल्फ फाइनेंस्ड कॉलेज या इंस्टीट्यूट्स में फर्स्ट रैंक है G H Raisoni college of engineering Nagpur. Institute of national importance central universities and C F T I, इसमें फर्स्ट रैंक है Indira Gandhi national open university की। और अगर हम जनरल नॉन टेक्निकल की बात करें तो फर्स्ट पोजीशन है entrepreneurship development institute of India की। ऊर्जा दक्षता सेवा यानी EESL के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So Radhika Jha has been appointed as the chief executive officer of energy efficiency services EESL। तो देखिए राधिका झा को बनाया गया है EESL यानी कि एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड की चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। आपको बता दें EESL ये जॉइंट वेंचर यानी कि उपक्रम है किसके बीच? NTPC, power grid, power finance corporation and REC के बीच में, जो कि एनर्जी एफिशिएंसी को प्रमोट करने का कार्य करते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए EESL का हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। चलिए देखते हैं आज के assignment question. Asian Development Bank is made up of how many countries? Who has been appointed as the deputy CEO of BrahMos Aerospace Limited? Who was adjudged the best actress in the 49th International Emmy Awards?
Teenagers in what age group will be eligible for doses of February 3rd? Which party emerged as single largest party in the Chandigarh Municipal Corporation election? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो अभी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda ऐप को आप, साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ और फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.